तो आज हम इस वीडियो में वर्ष 2021-22 का Current Affairs देखेंगे, जो कि अद्यतन रूप में अभी 15 नवंबर 2021 तक का कवर किया जाएगा। तो इससे आने वाले जो भी एग्ज़ाम्स हैं, वो आर ओ आर ओ है, बी पी एस सी है या अन्य कोई एग्ज़ाम्स हैं, उनके लिए करंट का कंटेंट मिलेगा। और इससे आ, आने वाले एग्ज़ाम्स में सीधे तौर पे क्वेश्चन मिलेंगे। तो हम लोग जो इसके पॉइंट्स हैं वो देखेंगे और उससे रिलेटेड कोई एक्स्ट्रा फैक्ट है जो कि इम्पोर्टेंट है उसे भी साथ में डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो हमारा पहला पॉइंट है कि मध्य प्रदेश के भोपाल स्थित विश्व स्तरीय रेलवे स्टेशन हबीबगंज का नाम परिवर्तित किया गया है और उसका नाम बदलकर रखा गया है रानी कमलापति रेलवे स्टेशन। तो अब हबीबगंज को किस नाम से जाना जाएगा? रानी कमलापति रेलवे स्टेशन। अच्छा, इससे रिलेटेड दो इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं। पहला कि 15 नवंबर 2021 को यहाँ पे हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक बड़े जनजातीय समुदाय को संबोधित किया। और दूसरा इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि 15 नवंबर को अब से जनजाति गौरव दिवस के रूप में मनाया जाएगा। तो अब क्वेश्चन सीधे तौर पे बन सकता है कि जनजातीय गौरव दिवस मनाने की घोषणा हुई है। ऑप्शंस आ, आ सकते हैं कि 15 नवंबर, 14 नवंबर, 13 नवंबर, 17 नवंबर। तो देन हमें चॉइस करना होगा। तो अब से हम चॉइस करेंगे 15 नवंबर। एक्चुअली में ये जो हमारे बिरसा मुंडा थे उनकी जयंती 15 नवंबर को आती है, उनकी जयंती के आधार पे इसे चुना गया है। और स्टेटिक अगर क्वेश्चन एक यहाँ से पूछ सकता है, अगर ये चर्चा में है तो स्टेटिक पोर्शन आता है कि मुंडा जो विद्रोह हुआ, उलगुलान विद्रोह जिसे हम जानते हैं, वो कब हुआ, किस सन में हुआ? तो 1799 से 1800 के बीच में हुआ था। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो गया। अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं हम कि वह पहला आम भारतीय ईसाई जिसे वेटिकन के पोप फ्रांसिस ने हाल ही में संत की उपाधि दी है, तो ये कौन है? तो उनका नाम है देवा सहायम पिल्लई। देवा सहायम पिल्लई ये 18वीं शताब्दी में थे। देवा सहायम पिल्लई कन्याकुमारी के हैं ये। तो इन्हें संत की उपाधि दी गई है। अच्छा, ये आम भारतीय इसलिए हैं कि ये कोई प्रीस्ट नहीं थे, इनके पास कोई धार्मिक उपाधि नहीं थी, ये एक मतलब अलग से एक ईसाई सिर्फ थे, तो इसलिए इनको पहला आम भारतीय ईसाई बोला गया है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि एक भारत सरकार का एक मिशन है जिसे Guinness book of world record में शामिल किया गया है, Guinness book of world record में। तो वो कौन सा मिशन है? तो ये है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन। राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन है जिसे कि हाल ही में Guinness book of world record में शामिल किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि Ayushman C A P F health card जो लॉन्च किया वो किसने लॉन्च किया? तो ये हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने लॉन्च किया। अब Ayushman C A P F health card, C A P F जुड़ा हुआ है तो हम समझ सकते हैं कि ये केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल के जो कर्मचारी होते हैं, कर्मी होते हैं, उनके लिए लॉन्च किया गया। ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत भारतीय रेलवे ने जो त्योहारों में अतिरिक्त भीड़ आती है उसको नियंत्रित करने के लिए एक विशेष ट्रेन की शुरुआत की थी, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है गति शक्ति एक्सप्रेस। ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है I think, क्योंकि अभी चर्चा में है, then इतना लंबा चर्चा में नहीं रहेगा कि बहुत इंपॉर्टेंस हो इसकी। तो ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री जो कैप्टन अमरिंदर सिंह है, उन्होंने एक नई पार्टी की घोषणा की है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी से उन्होंने त्यागपत्र दिया। तो नाम क्या है? तो इसका नाम है लोक कांग्रेस पार्टी, लोक कांग्रेस पार्टी। तो इसमें कांग्रेस पार्टी के आगे आपको सिर्फ लोक याद रखना है, तो लोक कांग्रेस पार्टी से आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, ये इम्पोर्टेंट है, नेक्स्ट वाला जो है वो इम्पोर्टेंट है कि ग्लासगो में संपन्न कॉप 26 समिट में भारत ने कब तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त करने की घोषणा की है। तो देखिए इसमें दो तीन तरीके से क्वेश्चन बनेंगे या बनने की संभावना है। पहला कि ये कॉप 26 समिट हुआ कहाँ है, तो अगर हम देखें तो ये कहाँ पे हुआ है, ग्लासगो। और ग्लासगो कहाँ पर है? तो ग्लासगो है हमारा स्कॉटलैंड में। ठीक है, देन अगर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि शून्य जो शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य है उसे कब तक भारत प्राप्त करेगा, तो 2070। अब ये सीधे तौर पे क्वेश्चन बन सकता है कि लक्ष्य कब तक प्राप्त किए जाएंगे, ऑप्शंस आ सकते हैं 2060 तक, 50 तक, 70 तक, ऐसे करके 65। तो वो आपको 2070 याद रखना है, 2070। और ये कौन सी समिट थी? कॉप 26, 26 समिट। ओके, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जो हैं, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया, इन्होंने एक योजना की घोषणा की और उस योजना का जो उद्देश्य है कि पूरा जो भारत है, समूचा भारत है, उसमें घर घर जाकर कोविड नाइन्टीन के जो टीकाकरण है उसके कवरेज को बढ़ाया जाए। तो वो कौन सी योजना है? तो वो है हर घर दस्तक योजना। अब सीधा एक लाइन का वन लाइनर क्वेश्चन आ सकता है कि हर घर दस्तक योजना का संबंध है, तो इसका उद्देश्य है कि घर घर जाकर कोविड नाइन्टीन के टीकाकरण के कवरेज को बढ़ाना।
नेक्स्ट पॉइंट है कि नवंबर 2021 को मुंबई हाई कोर्ट ने एक उद्योगपति हैं विजयपत सिंघानिया, ये हैं विजयपत सिंघानिया, इनकी एक जो जीवनी थी उसको बैन कर दिया गया, प्रसारण था, बिक्री था या वितरण था, उस पर रोक लगा दी गई। वो नाम पूछा जा सकता है कि एन इनकम्प्लीट लाइफ, ये आप देख सकते हैं कि एन इनकम्प्लीट लाइफ ये किसकी बुक है, तो हमें याद रखना पड़ेगा विजयपत सिंघानिया, विजयपत सिंघानिया। ओके, तो ये याद रखने वाली बात है। अच्छा, ये बिक्री, प्रसारण और वितरण पर रोक लगाने का कारण था कि ये रेमंड कंपनी वालों ने एक्चुअली में आ, एक याचिका दायर की थी कि इन्होंने विजयपत सिंघानिया जी ने उनकी जो एक ऑपरेशन ऑपरेशनल प्राइवेसी होती है उसको वायलेट किया है और इन्होंने इन चीज़ों का जो डिटेल है वो कहीं ना कहीं अपनी इस बुक में शामिल किया है। तो ये वजह रही कि इस पर रोक लगाया गया। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि हरियाणा सरकार ने प्राइवेट नौकरियों में कितने प्रतिशत रिजर्वेशन वाले कानून की अधिसूचना हाल ही में जारी की है? तो ये है 75% रिजर्वेशन की अधिसूचना जारी की है हरियाणा सरकार ने प्राइवेट नौकरियों में। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि नवंबर 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहाँ पर 12 फीट ऊंची <clears throat> शंकराचार्य की प्रतिमा का अनावरण किया? तो वो किया है केदारनाथ में, केदारनाथ उत्तराखंड। तो ये पूछा जा सकता है कि शंकराचार्य की प्रतिमा का अनावरण हाल ही में कहाँ किया गया, तो केदारनाथ में किया गया, ये ऑप्शन पे टिक करना होगा। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि दिल्ली क्षेत्रीय सुरक्षा वार्ता, दिल्ली क्षेत्रीय सुरक्षा वार्ता की आ, किस देश पे बेस्ड थी और इसका मतलब मेज़बानी या हम कहें कि उसका संबंध किससे था। अगर क्वेश्चन बनेगा भी तो इसी टाइप से बनेगा कि दिल्ली क्षेत्रीय सुरक्षा वार्ता का संबंध किससे था, तो अफगानिस्तान से आप गेस भी कर सकते हैं कि अभी अफगानिस्तान में जो सिचुएशन है तो दिल्ली के लिए थोड़ा खतरा है, तो वार्ता का संबंध इससे था, ठीक है, अफगानिस्तान से। नेक्स्ट पे आते हैं, ये नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारा ये इम्पोर्टेंट है कि नवंबर 2021 में यमुना नदी में अमोनिया का स्तर बढ़ने से किस शहर में पानी की आपूर्ति जो थी वो बाधित हुई? दिल्ली में। आप जानते हैं दिल्ली में जो यमुना नदी है वो बेहद प्रदूषित स्थिति में रहती है। और एक एक इससे एक्स्ट्रा पॉइंट भी अभी हाल ही में जुड़ता है कि अभी हाल ही में देखा गया था कि जो यमुना नदी है उसकी जो ऊपर की लेयर थी उसमें फ्रॉथ जो सफ़ेद एक झाग था उसकी एक पूरी परत बन गई थी, तो उसका कारण क्या था ये पूछा भी जा सकता है।
तो उसका कारण है फॉस्फेट्स। तो फॉस्फेट्स एक्चुअली में होता क्या है कि डोमेस्टिक या इंडस्ट्रियल जो भी प्रदूषक जो होता है वो सीधे तौर पे अनट्रीटेड रूप में आ जाता है यमुना नदी में। तो वो डिटर्जेंट वगैरह जो डोमेस्टिक होता है यूज़ होता है, तो उसकी वजह से उसमें एक फ्रॉथ सी बन जाती है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि जम्मू में पकल दुल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का उद्घाटन किसने किया? आर के सिंह ने किया। I think इसमें इम्पोर्टेंट पार्ट जो है पॉइंट ये है कि ये पकल दुल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है वो कहाँ शुरू किया गया? तो वो जम्मू में शुरू किया गया। और ये किस नदी पर किया गया है? तो एक नदी है मरुसूदर, मरुसूदर, मरुसूदर चेनाब नदी की सहायक नदी है, तो ये उसी पे शुरू किया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं हमारा नेक्स्ट जो पॉइंट है वो बेहद इंपॉर्टेंट है, इसे आप टिक कर लीजिए और देन इसको मेमोराइज कीजिएगा अच्छे से कि यूनेस्को द्वारा किस भारतीय शहर को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क के एक हिस्से के रूप में नामित किया गया है? तो श्रीनगर है, श्रीनगर को नामित किया गया है। श्रीनगर बेहद इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पे ही अभी इसको मेजर पोर्ट का दर्जा दिया गया है, मेजर एयरपोर्ट का। तो श्रीनगर कई वजह से चर्चा में है, तो पॉइंट इस पे एक क्वेश्चन बनने की संभावना तो बनती है। अच्छा, ये जो क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क है इसमें अब तक जो भारतीय शहर हैं वो छः शामिल हो चुके हैं। मुंबई है, चेन्नई है, हैदराबाद, वाराणसी, जयपुर और ये नेक्स्ट है श्रीनगर। इम्पोर्टेंट पार्ट ये है कि आ, सात कैटेगरीज जो हैं उनमें यूनेस्को को, मतलब यूनेस्को में जो शहर जाते हैं क्रिएटिव सिटीज़ का दर्जा दिया जाता है। तो श्रीनगर और जयपुर दोनों शिल्प और लोक कला क्षेत्र में शामिल किए गए हैं। शिल्प और लोक कला क्षेत्र यहाँ पे मजबूत है, उसी के तहत इसको क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में शामिल किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि गूगल ने 8 अक्टूबर 2021 को किस भारतीय सेल बायोलॉजिस्ट के एक से चारवें जन्म दिवस पर एक नया डूडल जारी किया। गूगल पे जो हम टाइप करते हैं वहाँ पे डूडल आता है, तो वो डॉक्टर कमल रणदीवे, डॉक्टर कमल रणदीवे उनका नाम है, सेल बायोलॉजिस्ट हैं। आई थिंक इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी डॉक्टर कमल रणदीवे एक दो बार आप ऐसे एक सेंस अगर रहेगा तो वहाँ पे टिक हो जाएगा अगर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि हाल ही में जारी global drug policy index, drug policy index 2021 में भारत को रैंकिंग प्रदान की गई है, तो ये अठारहवीं उसमें रैंकिंग है भारत की। नेक्स्ट पे आते हैं। 6 नवंबर 2021 को नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने जम्मू कश्मीर के किस एयरपोर्ट को मेजर मेजर एयरपोर्ट घोषित किया है? तो अभी हम लोगों ने ये डिस्कस किया कि मेजर एयरपोर्ट अभी घोषित किया गया श्रीनगर को। नेक्स्ट पे आते हैं कि हाल ही में भारतीय वैज्ञानिकों ने जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसको मीथेन में बदलने के लिए किस विधि की खोज की है? तो इस विधि का नाम है फोटोकेमिकल, फोटो केमिकल।
फोटोकेमिकल विधि है। देखिए जो ग्रीन हाउस एमिशंस है वो बढ़ रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड उसका मुख्य स्रोत है, तो अगर उसको एक है कि हम उत्सर्जन को रोक सकें, कम कर सकें, और एक है कि हम उसको कन्वर्ट कर सकें, तो ये जो फोटोकेमिकल विधि है ये एक प्रकार से कन्वर्ट करती है सी ओ टू को मीथेन में। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं हम लोग। हाल ही में किस फाउंडेशन द्वारा स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा, स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा पहल की शुरुआत की है? तो UV can foundation, UV can foundation actually में ये युवराज सिंह का फाउंडेशन है, यूवी कैन फाउंडेशन। तो इसने स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा पहल की शुरुआत की है, क्योंकि कैंसर सर्वाइवर रहे हैं युवराज सिंह, तो उसकी वजह से उनका उस तरफ रुझान भी है। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-2020 में जो कौन सा राज्य जो रहा वो शीर्ष पर रहा, तो इसमें कर्नाटक जो है वो शीर्ष पर रहा। राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक, मतलब इन्होंने बिजली को बहुत अच्छे से यूज़ किया। तो अब ये एक प्रश्न ये भी बनता है कि राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक जारी कौन करता है, ये बन सकता है। तो राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक जो है वो विद्युत मंत्रालय है और उसमें ऊर्जा दक्षता ब्यूरो, दोनों इसे मिलकर जारी करते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं हम लोग कि दुनिया के पहले फीफा फुटबॉल फॉर स्कूल कार्यक्रम को किस राज्य सरकार ने शुरू किया? तो ये हमारा ऑप्शन है ओडिशा। ओडिशा राज्य सरकार ने क्या शुरू किया है? दुनिया के पहले फीफा फुटबॉल फॉर स्कूल कार्यक्रम कि स्कूल से ही फुटबॉल को बढ़ावा दें। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि केंद्रीय मंत्री जो हैं उन्होंने पहला अनोखा मानवयुक्त महासागर मिशन समुद्रयान, यहाँ पे टर्म इंपॉर्टेंट है समुद्रयान, समुद्रयान मानवयुक्त महासागर मिशन किसने लॉन्च किया? तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी का नाम है। तो नाम इनका इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आपसे पूछा जाएगा तो ये पूछा जा सकता है कि पहला अनोखा मानवयुक्त महासागर मिशन समुद्रयान क्या है। तो ये एक प्रकार का ये है कि अंडर वाटर व्हीकल है एक प्रकार का, कि अब आ, जैसे पहले इसमें कई देश थे जिनके पास ये टेक्नोलॉजी थी कि वो आ, पानी के अंदर व्हीकल उनके चलते थे, तो उसमें चीन है, रशिया है, जापान है, फ्रांस है, तो चार पांच देश थे। अब उसमें भारत भी उस क्लब में शामिल हो गया कि अब भारत के पास भी टेक्नोलॉजी है कि हम समुद्र पे नीचे जो है वो व्हीकल्स चला सकते हैं एक प्रकार से। तो ये जो हंड्रेड बिलियन डॉलर की जो इकॉनमी का एक ब्लू इकॉनमी की एक लक्ष्य है भारत सरकार का, तो उसके लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि जो भी रिसोर्सेज हैं समुद्र में उनको एक्सप्लोर करने में सहायता मिलेगी इससे। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री द्वारा देहरादून में घसियारी कल्याण योजना, घसियारी कल्याण योजना की शुरुआत की? तो ये अमित शाह जी ने की है।
घसियारी कल्याण योजना कहाँ पे? देहरादून, उत्तराखंड। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, किस राज्य ने मुफ्त राशन और कोविड की पहली खुराक उपलब्ध कराने में हंड्रेड परसेंट लक्ष्य जो है वो हासिल किया है? मुफ्त राशन और कोविड की पहली खुराक उपलब्ध कराने में हंड्रेड परसेंट, गोवा। ये हमारा ऑप्शन क्या है उसमें? गोवा। दोनों लक्ष्य प्राप्त किए हैं इन्होंने। नेक्स्ट पॉइंट, दिल्ली के पहले डॉग पार्क का उद्घाटन कहाँ पर हुआ? दिल्ली के पहले डॉग पार्क का उद्घाटन हुआ राजेंद्र नगर। नेक्स्ट पॉइंट है कि public affairs index, public affairs index 2021 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो इसमें केरल शीर्ष पर रहा। और पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स जो 2021 है, एक्चुअली में ये पब्लिक अफेयर इंडेक्स जो है वो एक बेंगलोर बेस्ड एक गैर लाभकारी थिंक टैंक है। पब्लिक अफेयर्स एक सेंटर करके है संस्थान, वो जारी करता है। तो इतना डिटेल में नहीं जाना चाहिए, I think बस इतना काफ़ी है कि पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2021 है वो किसने जारी किया और कौन सा राज्य उस पर शीर्ष पर रहा, तो वो केरल रहा। ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है कि हाल ही में किस झील को अपना पहला ओपन एयर फ्लोटिंग थिएटर मिला? तो वो डल झील है कश्मीर की, जिस आ, को अपना ओपन एयर फ्लोटिंग थिएटर मिला। नेक्स्ट पॉइंट है कि हाल ही में किस राज्य में पहले इंटरनेट एक्सचेंज का उद्घाटन किया है? पहले इंटरनेट एक्सचेंज का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? उत्तराखंड में। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि हाल ही में किस राज्य में बेरोजगारी भत्ता भत्ता जो मिलता है उसकी पात्रता के लिए नब्बे दिन की इंटर्नशिप एसेंशियली मतलब एसेंशियल हो गई, अनिवार्य हो गई है। तो वो राजस्थान सरकार ने किया है कि पहले नब्बे दिन की आप इंटर्नशिप करके आइए, देन हम बेरोजगारी भत्ता देंगे और उसके लिए पात्र हैं। नेक्स्ट, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आई थिंक बन सकता है, क्वेश्चन आने की संभावना हो सकती है इसमें कि किस महिला सांसद के नेतृत्व में अमेरिकी सांसदों ने एक दीपावली को कहा कि यहाँ पे देश में राष्ट्रीय अवकाश घोषित किया जाए और इसके लिए विधेयक जो है प्रतिनिधि सभा वहाँ पे है उसमें प्रस्तुत किया। तो ये जो नेतृत्व कर रही थी महिला सांसद, इनका नाम है कैरोलिन बी मेलोनी। तो आप इसे याद भी कर सकते हैं कि सी बी मेलोनी, ठीक है, सी बी मेलोनी करके आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कि हाल ही में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा ने किस देश में हुए राष्ट्रपति चुनाव की देखरेख की? तो ये देश था उज्बेकिस्तान, जहां की राष्ट्रपति चुनाव जो हुए उसकी देखरेख कौन कर रहा था? भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त जो हैं सुशील चंद्रा। अच्छा, सुशील चंद्रा पे एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि कौन से नंबर के हैं, क्योंकि हाल ही में कई राज्यों में चुनाव हैं तो क्वेश्चन में भी बन सकता है। तो कौन से नंबर के हैं? ट्वेंटी फोर्थ, चौबीसवें नंबर के हैं ये हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि हाल ही में कहाँ पर जनजातियों की संस्कृति की रक्षा के लिए 29 संग्रहालयों का उद्घाटन किया गया है? तो वो राज्य है मणिपुर। यहाँ पे कई सारे संग्रहालय बनाए गए हैं कि जनजातियों के जो कल्चर है वो सुरक्षित रहे। आगे आते हैं। आगे क्वेश्चन है, ये हमारा पॉइंट है कि हाल ही में किस राज्य ने सिंधु नदी डॉल्फिन की गणना शुरू करने की घोषणा की है कि अब सिंधु नदी में जो डॉल्फिन है उनकी मतलब काउंटिंग हो जाए कि वो हैं कितनी। तो ये हमारा पंजाब है। अब पंजाब से होकर ही सिंधु नदी गुजरेगी तो पंजाब ही होगा उसका आंसर। ठीक है, याद रखने वाली बात है। नेक्स्ट है कि भारत का पहला स्मार्टफोन आधारित ई वोटिंग समाधान हाल ही में भारत के किस राज्य द्वारा विकसित किया गया? तो ये राज्य है तेलंगाना। मेनली ये है कि स्मार्टफोन आधारित ई वोटिंग समाधान का सेंस जो है वो ये है कि जो लोग जैसे कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारे लोग मतदान केंद्र तक नहीं आ सकते हैं, वृद्ध हैं, महिलाएं हैं, जो वृद्ध हैं, तो ऐसे कई लोग हो सकते हैं, तो उनके लिए है कि आप स्मार्टफोन के उससे आप ई वोटिंग कर सकें। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 अक्टूबर 2021 को अंतरिक्ष से जुड़ी किस संस्था का शुभारंभ किया? तो ये है इंडियन स्पेस एसोसिएशन, आइस्पा। तो I S P A, Indian space association, इसके पहले अध्यक्ष कौन है? जयंत पाटिल। ये जयंत पाटिल है, इसके पहले अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि अक्टूबर 2021 में तमिलनाडु के किस उत्पाद को जीआई टैग मिला? कन्याकुमारी लौंग। कन्याकुमारी लौंग जो है वो तमिलनाडु के उत्पाद को जीआई टैग दिया गया। आगे बढ़ते हैं। भारतीय रेलवे द्वारा अक्टूबर 2021 में दक्षिण मध्य रेलवे के लिए लंबी दूरी के किन दो ट्रेनों, जिन्हें मालगाड़ी मतलब इसमें कहा जाएगा, को शुरू किया गया? तो ये लंबे दूरी की जो मालगाड़ियां हैं उनका नाम है त्रिशूल और गरुड़। अब त्रिशूल भी दूर तक फेंक सकते हो, गरुड़ भी उड़ के बहुत दूर चला जाएगा। तो ये मालगाड़ियाँ हैं जो कि लंबी दूरी की हैं, इनको शुरू किया गया। एक, आ, एक आ, मिशन कवच कुंडल अभियान है जो कि विशेष रूप से कोविड नाइन्टीन टीकाकरण अभियान है, ये किस राज्य ने शुरू किया है? तो कवच कुंडल की बात हम जोड़ सकते हैं कि महाराष्ट्र से जुड़ी हुई है। तो मिशन कवच कुंडल टीकाकरण अभियान महाराष्ट्र से संबंध रखते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है नेक्स्ट वाला कि हाल ही में किस संस्था द्वारा भारत के लिए 2021 state of the education report no teacher no class launch किया गया? ये यूनेस्को, यहाँ पे ये छत्तीसगढ़ है, ये तो खैर रॉन्ग लिख गया है गलती से आई थिंक। तो ये है कि यूनेस्को ने एक रिपोर्ट भारत पे जारी की और उसका जो टाइटल है वो है नो टीचर नो क्लास। तो ऐसे ही डायरेक्टली भी आ सकता है कि नो टीचर नो क्लास जो है एक लॉन्च किया गया, तो नीचे दिया जा सकता है यूनेस्को है अन्य कोई नाम देके। अब नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं।
अक्टूबर 2021 में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण जो N T C है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है, द्वारा किन दो राष्ट्रीय उद्यानों पार्क्स हैं उनके संयुक्त क्षेत्रों को राष्ट्रीय रिजर्व के रूप में नामित करने की घोषणा की गई है। तो इन्होंने दो जो राष्ट्रीय उद्यान थे उनको मिला के एक टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है और ये है गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य छत्तीसगढ़। तो इन दोनों के क्षेत्र को मिला के गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य को मिला के एक टाइगर रिजर्व बनाया है। ये I think fifty third tiger reserve होगा, क्योंकि 52 जो है हमारा एक राजस्थान का बना था और एक जो आप 51 अभी हाल ही में चर्चा में रहा था जो था वहाँ का तमिलनाडु का। तो ये दो नाम याद रखने वाले हैं, आगे इन पे क्वेश्चन बनेंगे। आगे हम लोग डिस्कस भी कर लेंगे कि 51 और 50 जो सेकंड है वो कौन से हैं। तो एक रायमोना या कुछ ऐसे याद नहीं आ रहा है आई थिंक, तो वो है और एक तमिलनाडु का है। नेक्स्ट पे आते हैं कि केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने हाल ही में कार्बेट नेशनल पार्क, जो कि हमारा ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है, उत्तराखंड में पड़ता है, उसका नाम परिवर्तित करने का सुझाव दिया है। अब इसका नाम परिवर्तित करके रखा क्या जाएगा? राम गंगा नेशनल पार्क। अब ये ओल्डेस्ट है, आपको याद हो कि हैली नेशनल पार्क इसको बोला जाता था 1936, और फिर ये मतलब 1956 तक हैली चला, देन फिर 1956 से इसका नाम हो गया था कार्बेट नेशनल पार्क। अच्छा, एक इम्पोर्टेंट फैक्ट और भी इससे जुड़ता है कि जो टाइगर प्रोजेक्ट था 1973 का, वो सबसे पहले हमारा यहीं पर शुरू किया गया था कार्बेट नेशनल पार्क से। नेक्स्ट है कि हेनली हेनली जो पासपोर्ट इंडेक्स है उसमें भारत की रैंकिंग क्या है? तो हेनली पासपोर्ट इंडेक्स में हमारी जो 2021 की रैंकिंग है भारत की वो नब्बेवीं है, 90, ठीक है, 90 रैंक पे है। नेक्स्ट है जीआई टैग से जुड़ा हुआ है पॉइंट हमारा कि महाराष्ट्र के पालघर का प्रसिद्ध वह चावल जिसे अक्टूबर 2021 में जीआई टैग प्राप्त हुआ। पालघर में चावल है, इसको जीआई टैग मिला, इसका नाम है वाडा कोलम चावल। वाडा कोलम चावल को जीआई टैग मिला, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25 अक्टूबर 2021 को बनारस से चौंसठ जो सिक्सटी फोर हज़ार करोड़ की रुपए की एक लागत वाली किस मिशन की शुरुआत की है? तो पीएम आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और संरचना मिशन। तो ये एक प्रकार से हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है मिशन है ये। और अगर आप याद करें तो वैसे भी मिलान के लिए पूछा जा सकता है, जब आयुष्मान की इतनी चर्चा है तो वो कब का है, मिलान के लिए आए भी क्वेश्चन है और आते भी हैं कई बार मिलान के लिए। तो आयुष्मान योजना कब शुरू की गई? तो सितंबर 2018 में शुरू की गई थी, सितंबर 2018 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि अक्टूबर 2021 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस प्रदेश में नवनिर्मित नौ मेडिकल कॉलेज का लोकार्पण किया? उत्तर प्रदेश में। चुनाव भी है नज़दीक, तो I think now medical college का जो लोकार्पण किया गया वो उत्तर प्रदेश में किया गया। आप लिंक करने के लिए है सिर्फ। तो नेक्स्ट पे आते हैं कि केंद्रीय मंत्री जो हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहाँ पर हेली बॉन्ड सर्वेक्षण द्वारा शुष्क क्षेत्र में भूजल प्रबंधन तकनीकी भूजल प्रबंधन तकनीक का शुभारंभ किया? राजस्थान में। आप समझ भी सकते हैं पानी की दिक्कत है, तो हेली बॉन्ड सर्वेक्षण द्वारा शुष्क क्षेत्र में भूजल प्रबंधन तकनीक का शुभारंभ कहाँ किया गया? राजस्थान में। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट क्वेश्चन बनने वाले ये फैक्ट है, जो कि है कि भारत निर्वाचन आयोग ने अक्टूबर 2021 में सभी मतदान केंद्रों की डिजिटल मैपिंग हो सके कि मतदान केंद्र कहाँ पर है, एक ऐप लॉन्च किया है और वो है गरुड़। गरुड़ वैसे भी हवा से ऊपर से मतलब आकाश से नज़र रखता है, तो मतदान केंद्रों की डिजिटल मैपिंग के लिए भी निर्वाचन आयोग का जो ऐप है वो क्या है? गरुड़। नेक्स्ट पे आते हैं कि rule of law index, rule of law index 2021, इसमें भारत की रैंकिंग क्या है? तो सेवेंटी नाइन्थ रैंकिंग है। और इसे जारी कौन करता है? जारी करता है इसको world justice projects. World justice projects जो है W J P rule of law index 2021 जारी किया है इसने, और भारत की रैंकिंग है सेवेंटी नाइन्थ। ओके, भारत की पहली राज्य सरकार के स्वामित्व वाली वन्यजीव डीएनए परीक्षण विश्लेषण प्रयोगशाला का हाल ही में उद्घाटन कहाँ किया गया? ये नागपुर में किया गया। नागपुर में किया गया है उद्घाटन इसका। भारत की पहली राज्य सरकार के स्वामित्व वाली वन्य जीव डीएनए परीक्षण विश्लेषण, जो वन्य जीवों का डीएनए होता है उसको विश्लेषण करने के लिए प्रयोगशाला बन बनाई गई है, वो नागपुर महाराष्ट्र में। अच्छा, नागपुर या हम कहें महाराष्ट्र से जुड़ा हुआ एक फैक्ट और है यहीं पे इससे जुड़ा हुआ कि महाराष्ट्र ने स्वयं की वन्यजीव कार्य योजना, स्वयं की वन्यजीव वन्यजीव कैसे मतलब वहाँ पे मैनेज हो उसको, तो उसके लिए कार्य योजना प्रस्तुत की और ये पहला भारत का राज्य है जिसने वन्यजीव स्वयं की वन्यजीव कार्य योजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट पे आते हैं, नवंबर 2021 को भारत के पहले open air rooftop drive in movie theatre का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो open air rooftop drive in movie theatre Mumbai बड़ी जगह हो सकता है, तो open air rooftop drive in movie theatre का उद्घाटन किया गया मुंबई महाराष्ट्र में। अगला पॉइंट है कि नवंबर 2021 में पूर्वोत्तर आदिवासियों के लिए एक नए जैव प्रौद्योगिकी केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो एक न्यू बायोटेक्नोलॉजी सेंटर जो है उद्घाटन किया गया अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट पॉइंट है, नवंबर 2021 में टिश्यू कल्चर आधारित बीज आलू नियमों को मंजूरी देने वाला पहला भारतीय राज्य बना पंजाब।
अच्छा, ये टिश्यू कल्चर आधारित बीज आलू नियमों को मंजूरी देने का कारण ये है कि एक आलू के जो मतलब बीज होते हैं, तो मानक आलू बीज केंद्र के रूप में पंजाब को डेवलप करने की कोशिश है पंजाब सरकार की, उसके तहत ये कदम उठाया गया। नेक्स्ट पे आते हैं, एक सूचकांक है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक CCPI, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, ये जर्मन वॉच एक संस्था है, ग्लोबल संस्था है, वो जारी करती है। तो इसमें भारत की रैंकिंग कौन है, कौन सी रही है? तो इसमें भारत की रैंकिंग है टेंथ नंबर की, दसवीं रैंकिंग है इसमें। नेक्स्ट है कि बॉलीवुड के किस फिल्म निर्देशक को हाल ही में रूसी फिल्म महोत्सव का राजदूत नियुक्त किया गया? रूसी फिल्म महोत्सव का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो इम्तियाज अली हैं, इनको नियुक्त किया गया है। अगले पॉइंट्स पे आते हैं। हाल ही में भारतीय रेलवे द्वारा कब तक दुनिया का पहला नेट जीरो कार्बन उत्सर्जक बनने की घोषणा की गई है? ये कार्बन एमिशन जो है वो नेट जीरो वाले कॉन्सेप्ट पे काम करेंगे हमारी रेलवे, और कब तक इसे पूरा करेंगे? 2030 तक। तो ये इंपॉर्टेंट है, भारतीय रेलवे का लक्ष्य पूछ सकता है कि कब तक उन्होंने अपने आप को कहा है कि भाई नेट जीरो तक हम चले जाएंगे, तो 2030 तक। अगले पॉइंट्स की तरफ बढ़ते हैं। नीति आयोग और यूके सरकार के सहयोग से विकसित इलेक्ट्रिक वाहन जागरूकता वेब पोर्टल, एक पोर्टल इन्होंने बनाया मिलके नीति आयोग और यूके सरकार ने, कि इलेक्ट्रिक वाहन जो है अगर उनको बढ़ाया जाए, लोग जागरूक हों उस बारे में, तो एक पोर्टल बनाया गया। और ये कहाँ पे लॉन्च किया गया था? कॉप 26, अभी हम लोगों ने पढ़ा था ग्लासगो में होता कॉप 26, और ये लॉन्च किया गया। और इसका पोर्टल का नाम क्या है? तो ई अमृत पोर्टल। तो ई अमृत पोर्टल सीधा पूछा जा सकता है कि ई अमृत पोर्टल क्या है, तो ये बस हम बता सकते हैं कि इलेक्ट्रिक वाहन जागरूकता वेब पोर्टल है, इलेक्ट्रिक वाहन की जागरूकता से संबंधित है। नेक्स्ट पॉइंट है कि एक मुख्यमंत्री हैं, किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं या कौन सा राज्य है जो शिक्षा के स्तर को बढ़ावा देने के लिए मुफ्त शिक्षा योजना, मुफ्त इम्पोर्टेंट हो गया यहाँ पे कि मुफ्त शिक्षा योजना की घोषणा की है, तो वो हरियाणा है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि राष्ट्रीय जनजाति नृत्य महोत्सव 28 अक्टूबर से 30 अक्टूबर 2021 तक कहाँ पर आयोजित किया गया? तो रायपुर छत्तीसगढ़। रायपुर छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय जनजाति नृत्य महोत्सव, क्योंकि जनजातियाँ उस तरफ ज़्यादा हैं तो ऐसे भी जोड़ के थोड़ा देख सकते हैं कि राष्ट्रीय जनजाति नृत्य महोत्सव जो मनाया गया वो रायपुर छत्तीसगढ़ में मनाया गया। अगला पॉइंट है हमारा कि केंद्रीय सतर्कता आयोग सीवीसी ने कब से कब तक सतर्कता जा, जागरूकता सप्ताह 2021 मनाया? तो I think इतना अब इम्पोर्टेंट नहीं है, जागरूकता सप्ताह मनाते रहते हैं, तो 26 अक्टूबर से लेकर 1 नवंबर तक। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत के पहले radio over internet protocol system का हाल ही में कहां पर उद्घाटन किया गया? तो radio over internet protocol system कोलकाता के श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो पोर्ट है वहाँ पर किया गया। भारत के पहले radio over internet protocol system का उद्घाटन कहाँ किया गया? कोलकाता के श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट पर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने वनों की कटाई से निपटने के लिए जो भूमिहीन या गैर आदिवासी किसानों को जंगलों के अंदर खेती पोडू को परिधि क्षेत्रों में स्थानांतरित करने का निर्णय लिया है तेलंगाना सरकार ने? पोडू एक्चुअली में एक ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन का एक प्रकार है पोडू। तो तेलंगाना मतलब मिलान के लिए भी कभी क्वेश्चन बनेगा तो पोडू तेलंगाना की तरफ से मिलेगा आपका। तो इन्होंने कहा कि जो गैर आदिवासी किसान है वो जंगल के अंदर ये काटते हैं जो पेड़, उससे नुकसान होता है, वनों की कटाई होती है, आप परिधि क्षेत्र है उसमें स्थानांतरित हो जाए, तो ये वहाँ का निर्णय है। उत्तराखंड में एक प्याज की किस नई प्रजाति की खोज की गई है? एलियम नेगियनम। एलियम नेगियनम उत्तराखंड में प्याज की एक नई प्रजाति की खोज की गई है। हाल ही में किस अभिनेता ने भारत का पहला voice based social media app Hootay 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 app launch किया है? तो ये रजनीकांत है। और रजनीकांत से अगर याद करें तो फिफ्टी फर्स्ट जो इक्यानवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो मिला है वो किसको मिला है? रजनीकांत को। और एक्चुअली में जो हुटे ऐप है, जो voice based social media app है, ये वैसे रजनीकांत की जो बेटी हैं सौंदर्या, उन्होंने इसको लॉन्च किया है। तो आप उस उनका भी नाम सौंदर्या का अगर जुड़े तो याद रखें कि वो सही होगा। अगले पॉइंट्स की तरफ बढ़ते हैं कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य में 43 चिल्ड्रंस फ्रेंडली पुलिस स्टेशन की स्थापना की गई? तो चिल्ड्रन जो चिल्ड्रन फ्रेंडली पुलिस स्टेशन की स्थापना की गई ओडिशा में की गई। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा education at your door step योजना लागू की गई? Education at your door step योजना, और इसको तमिलनाडु की लैंग्वेज में अगर बोलोगे आ, बोलेंगे हम लोग तो इल्लम थेदी कल्वी, इल्लम थेदी कल्वी, ये इल्लम थेदी कल्वी घर पर शिक्षा के नाम से भी जाना जाता है। तो education at your door step योजना का संबंध कहाँ से है? तमिलनाडु से। तो आप नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि हाल ही में भारतीय नौसेना का स्टील्थ फ्रिगेट तुसील कहाँ पर लॉन्च किया गया है? ये तुसील है, ये कहाँ पे लॉन्च किया गया है? तो ये एक युद्धपोत का प्रकार है और ये तलवार श्रेणी पर आधारित है ये युद्धपोत। तो ये तलवार श्रेणी पर आधारित चार युद्धपोतों का निर्माण होना है, जो कि दो रूस में बनने हैं और दो भारत में बनेंगे, और रूस उसके लिए टेक्नोलॉजी जो है वो ट्रांसफ़र करेगा भारत को। तो युद्धपोत जो पहला बना है स्टील्थ फ्रिगेट या स्टील्थ युद्धपोत, वो तुसील है। तो तुसील पूछा भी जा सकता है डायरेक्टली भी, और या तो युद्धपोत का जो टाइप है वो है तलवार श्रेणी। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि अक्टूबर 2021 में देश का पहला अल्कोहल म्यूजियम कहाँ पर खोला गया? गोवा में। गोवा में देश का पहला जो अल्कोहल म्यूजियम खोला गया है और ये कैंडोलिम बीच है वहाँ पे, कैंडोलिम बीच वहाँ पर खोला गया है। नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। ज्ञान परिवर्तन के लिए नवाचार, उद्यमिता, विज्ञान प्रौद्योगिकी, अनुसंधान और कौशल पर जोर देने के लिए सड़क परिवहन जो राज्य मंत्री नितिन गडकरी हैं उन्होंने एक किस ऐप या प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है? तो इसका नाम है कंसल्ट। तो पूछा जा सकता है कि कंसल्ट क्या है? तो कंसल्ट एक ऐप और प्लेटफॉर्म है। तो इसका संबंध है ज्ञान परिवर्तन के लिए जो नवाचार चाहिए होता है, उद्यमिता चाहिए होती है, एंटरप्रेन्योरशिप, विज्ञान प्रौद्योगिकी है, अनुसंधान है, कौशल पर जोर देने के लिए। नेक्स्ट पे आते हैं कि उत्तराखंड वन विभाग की अनुसंधान शाखा द्वारा राज्य में कहाँ पर हाल ही में देश का सबसे बड़ा सुगंधित उद्यान या एरोमेटिक जो गार्डन है वो कहाँ पे? तो ये है लाल कुआं नैनीताल। लाल कुआं नैनीताल उत्तराखंड में एरोमेटिक गार्डन, मतलब खुशबू ही खुशबू है अगर आप नैनीताल जाएंगे तो उस तरीके से याद रखें। नेक्स्ट पे आते हैं कि हाल ही में कौन सी ट्रेन दक्षिण रेलवे की पहली एकीकृत प्रबंधन प्रणाली प्रमाणित ट्रेन बन गई है, कि उन्होंने बड़ा अच्छे से मैनेज किया है पूरा। तो दक्षिण रेलवे की जो ट्रेन है उसका नाम है चेन्नई मैसूर चेन्नई शताब्दी एक्सप्रेस। चेन्नई मैसूर चेन्नई शताब्दी एक्सप्रेस एकीकृत प्रबंधन प्रणाली प्रमाणित ट्रेन बन गई है। तो इंटीग्रेटेड जो इनका मैनेजमेंट सिस्टम है उसको एक ऑथराइज्ड कर दिया गया है। तो ये ट्रेन का नाम है चेन्नई मैसूर चेन्नई शताब्दी एक्सप्रेस। आगे हम अपने पॉइंट्स की ओर बढ़ते हैं। तो एक बारह वर्षीय वह भारतीय हैं जिन्होंने इतने कम उम्र में दुनिया की चार सबसे ऊंची चोटियां तो उन पर फतेह की है। पर्वतारोही हैं ये साई सुधीर कावड़े, साई सुधीर कावड़े। तो एशिया की सबसे कम उम्र के पर्वतारोही बन गए जिन्होंने चार चोटियों को जो हैं दुनिया की उनको वहाँ पे चढ़ाई की है। तो इन्होंने एक चोटी जो है मनाली अक्टूबर 2021 में एक चोटी है उसको फतेह किया। एक एल्ब्रुस जो है यूरोप में और किलिमंजारो जो कि अफ्रीका में है, मेनली ये तंजानिया में है, यहाँ पे भी गए हैं ये। और एक कांगड़ी चोटी है हिमालय में, यहाँ भी इन्होंने चढ़ाई की है। तो ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे हम अपने आते हैं कि हाल ही में किसके द्वारा mapping mapping India's climate vulnerability district level assessment शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, mapping India's climate vulnerability district level assessment report किसने जारी की है? तो ऊर्जा पर्यावरणीय और जल परिषद, यह है ऊर्जा पर्यावरणीय और जल परिषद है सी ई ई डब्ल्यू।
तो इसने इस रिपोर्ट को जारी किया है और ये एक प्रकार से जो है पॉलिसी इंस्टीट्यूशन है, नॉन प्रॉफिट एक पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट है सी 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 ई ई डब्ल्यू। इतना ज़्यादा एक रिपोर्ट के सेंस में पूछा जा सकता है क्वेश्चन, बाकी संस्था पे तो I think नहीं पूछा जाएगा, वो यूपीएससी के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब नेक्स्ट पे आते हैं कि हाल ही में गुजरात में पैदा हुए भारत के पहले टेस्ट ट्यूब भैंस भैंस के जो बछड़े की नस्ल का नाम क्या है। एक भैंस का बछड़ा है वो टेस्ट ट्यूब से पैदा हुआ है और उसकी नस्ल क्या है, तो ये है बन्नी नस्ल का। तो ये पैदा कहाँ हुआ है? गुजरात में। तो टेस्ट ट्यूब भैंस के बछड़े जो पैदा किया गया है वो कहाँ पे? गुजरात में, बन्नी नस्ल का है। नेक्स्ट पॉइंट की ओर आते हैं कि अक्टूबर 2021 में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने भारत को अपना पूर्णकालिक सदस्य बनने के लिए आमंत्रित किया कि उन्होंने कहा कि भाई आइए और हमारे जो पूर्णकालिक सदस्य बन जाइए। अंतर्राष्ट्रीय संगठन है वो, तो अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है ये। एक्चुअली में इसकी स्थापना 1974 में हुई थी। 1973 का जो एक उस टाइम ऑयल क्राइसिस आया था वर्ल्ड पे, उसके बाद इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है पेरिस, फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि दिल्ली सरकार द्वारा हाल ही में शुरू किए गए देश के मेंटर, ये बड़ा चर्चा में रहा है देश के मेंटर कार्यक्रम, तो इससे सोनू सूद भी जुड़े थे, आगे शायद आएगा भी पॉइंट भी आना चाहिए। तो दिल्ली सरकार का इसका उद्देश्य क्या था देश के मेंटर का, तो ये है कि दिल्ली सरकार के स्कूलों के छात्रों को कैरियर विकल्पों पर मार्गदर्शन प्रदान करना। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो स्कूली छात्र हैं उनको कैरियर के विकल्प क्या हों उस पर मार्गदर्शन मिले, तो ये देश के मेंटर से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निवेशक है राकेश झुनझुनवाला, राकेश झुनझुनवाला समर्थित कम लागत वाली किस एयरलाइन को आगामी दिनों में शुरू करने का प्रस्ताव है, तो इसका नाम है अकासा। अकासा जो एयरलाइन है वो आगामी दिनों में शुरू हो सकती है और इसके निवेशक रहेंगे राकेश <clears throat> झुनझुनवाला। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि अक्टूबर 2021 में कौन सा राज्य खुले में शौच से मुक्त ओडीएफ फ्री और प्रत्येक घर बिजली प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य बना, तो ये गोवा है। यहाँ पे खुले में शौच से मुक्ति होगी, ओडीएफ फ्री है, एंड then प्रत्येक घर में बिजली भी है, तो गोवा को आप देख सकते हैं इस रूप में। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि अक्टूबर 2021 में सार्वजनिक क्षेत्र के किस प्रतिष्ठान ने देश के सबसे बड़े हरित हाइड्रोजन आ, बनाने वाले संयंत्र के निर्माण की घोषणा की है कि हम आ, सबसे ज़्यादा जो हरित हाइड्रोजन है उसको बनाएंगे। तो ऐसा काम गेल ही कर सकते हैं। याद करने के सेंस में देखें तो सबसे बड़े हरित हाइड्रोजन बनाने वाले संयंत्र के निर्माण की घोषणा किसने की है? गेल ने। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि आज़ादी के अमृत महोत्सव उत्सव के एक हिस्से के रूप में अमृत महोत्सव पॉडकास्ट ये किसने शुरू किया है? तो ये संस्कृति मंत्रालय ने शुरू किया है, लॉन्च किया है। अच्छा, ये आज़ादी का जो अमृत महोत्सव है इसकी शुरुआत कब से हुई और कब ये फिनिश होगा, ये इंपॉर्टेंट है। और ये कब तक, कितने सप्ताह तक चलेगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। अगर वो डेप्थ में कई बार चला जाता है आप मतलब तो पूछ सकता है कि ये कितने सप्ताह तक चलेगा, सेवेंटी सप्ताह या वीक, सेवेंटी वीक, सिक्सटी वीक ऐसे करके। तो सेवेंटी फाइव वीक चलना है। और इसकी शुरुआत जो हुई थी वो बारह मार्च से साबरमती आश्रम से पैदल यात्रा की शुरुआत हुई थी और ये पचहत्तर वीक तक चलना है। और ये पंद्रह अगस्त 2023 तक, मतलब इक्कीस में शुरू हुआ मार्च में और ये पंद्रह अगस्त 2023 तक चलेगा, जब हम सेवेंटी फाइव अपनी आज़ादी की एनिवर्सरी मना रहे होंगे तब तक। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोंकण शक्ति 2021 सैन्य अभ्यास किस देश के साथ भारतीय सशस्त्र बलों का पहला त्रिसेवा अभ्यास है? तो कोंकण शक्ति का संबंध सीधा पूछ सकता है कि कोंकण शक्ति अभ्यास किसके साथ हम कर रहे हैं, तो हम कर रहे हैं यूनाइटेड किंगडम के साथ, यूनाइटेड किंगडम के साथ। नेक्स्ट पे आते हैं। अक्टूबर 2021 में जारी एक रिपोर्ट में उत्तर पूर्वी भारत में कार्बोंग जनजाति के विलुप्त होने के अंतिम चरण में बात कही गई कि ये जनजाति जो है विलुप्त होने के कगार पे है। और क्या नाम है इसका? कार्बोंग। और ये कहाँ पाई जाती है? त्रिपुरा में। तो त्रिपुरा में एक जनजाति है कार्बोंग जनजाति जो कि विलुप्त होने के कगार में मानी गई है। तो सीधे तौर पर मिला सकता है कि कार्बोंग जनजाति जो विलुप्त होने के कगार पे है उसका किस राज्य से, मतलब किस राज्य में निवास स्थान है, तो त्रिपुरा में। नेक्स्ट बात है, IUCN International Union for Conservation of Nature ने हाल ही में एक असम के मुख्यमंत्री हैं उनको एक पत्र लिखा और कहा कि ये स्थान इसको संरक्षित कीजिए। और तो कौन सा वो स्थान है? तो वो स्थान है Kokilabari seed farm. Kokilabari seed farm actually में ये जो स्थान है ये बंग, बंगाल के फ्लोरिकन पक्षियों के लिए स्वर्ग बोला जाता है। बंगाल के फ्लोरिकन जो पक्षी हैं यहाँ बहुत आते हैं और ये आ, जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं। तो उनका ये है कि अगर ये स्थान सुरक्षित नहीं रहेगा, असम सरकार ने यहाँ पे विश्वविद्यालय बनाने का, ये मानस नेशनल पार्क है उसके जस्ट बगल में है, तो विश्वविद्यालय निर्माण की यहाँ पे योजना है असम सरकार की। तो आने वाले समय में ये जो फ्लोरिकन, बंगाल फ्लोरिकन पक्षी हैं उनके लिए खतरा रहेगा। तो इसी संबंध में पत्र आयुषीन ने लिखा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्तमान में किस राज्य के विधानसभा भवन का शताब्दी समारोह मनाया जा रहा है? ये तो इंपॉर्टेंट है बिहार बीपीएससी के लिए बेहद, तो बिहार का ही मनाया जा रहा है। नाइनटीन ट्वेंटी वन में पहली बार विधान बिहार विधानसभा की पहली बैठक हुई थी, क्योंकि जब नाइनटीन नाइनटीन का जो एक्ट है, एक्ट ऑफ नाइनटीन नाइनटीन, वो आया था तो वहाँ से बिहार और उड़ीसा को एक पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था और फिर ये विधानसभा भवन का निर्माण हुआ और बिहार जो विधानसभा भवन है वो दो हज़ार उन्नीस सौ इक्कीस में शुरू हुआ, तो सौ वर्ष उसके पूरे हुए। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। सोलह अक्टूबर 2021 को मणिपुर के जो स्वतंत्रता सेनानियों को श्रद्धांजलि देने के लिए केंद्र सरकार ने अंडमान और निकोबार का एक द्वीप है माउंट हैरियत, इसको अब क्या कहा जाएगा? तो अब कहा जाएगा इसको माउंट मणिपुर। और माउंट जो हैरियत था, जो अब माउंट मणिपुर कहा जाएगा, ये थर्ड लार्जेस्ट जो पीक है अंडमान निकोबार की वो है, क्योंकि फर्स्ट आप देखेंगे तो वहाँ पे सैडल पीक है जो नॉर्थ अंडमान में आती है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि हाल ही में भारत सरकार के पर्यावरण मंत्रालय द्वारा कोरिंगा वन्यजीव अभ्यारण्य के आसपास के 177 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया है। तो ये सारा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है जो काफ़ी चीज़ें दी होती हैं। आप मेन पॉइंट अगर बनेगा तो यहाँ पे सिर्फ इतना है कि कोरिंगा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है, तो कोरिंगा जो वन वन्यजीव अभ्यारण्य है वो आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन में आ सकते हैं कोरिंगा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है, तमिलनाडु, असम, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश। तो कोरिंगा आंध्रा, कोरिंगा आंध्रा। अक्टूबर 2021 में किस राज्य ने स्वच्छ अभियान की शुरुआत की है? तो ये अभियान भी किसने की है? आंध्रा ने। कोरिंगा भी हम लोगों ने पढ़ा आंध्रा, और स्वच्छ अभियान की शुरुआत कहाँ की गई है? आंध्रा में। आगे बढ़ते हैं हम लोग। भारत का पहला अटल सामुदायिक नवाचेंद्र नवाचार केंद्र जो है, अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर कहाँ पर शुरू किया गया है? तो जयपुर, राजस्थान में। ये जयपुर में शुरू किया गया है। भारत ने किस देश के साथ पंद्रह दिवसीय मेगा सैन्य अभ्यास, युद्ध अभ्यास जो है वो किसके कुट कूट नाम से एक संपन्न किया है कि इस युद्ध अभ्यास हुई उसका नाम है, और किसके साथ? तो युद्ध अभ्यास पूछा जा सकता है सीधे तौर पे किसके साथ, तो भारत और अमेरिका ने किया है। भारत की पहली विश्वकर्मा वाटिका कौन से राज्य के हुनर हाट में स्थापित की गई? तो उत्तर प्रदेश का जो हुनर हाट लगा तो उसमें पहली बार शामिल किया गया विश्वकर्मा वाटिका। नेक्स्ट पॉइंट है कि दक्षिणी जो उड़ीसा है और उत्तरी आंध्र प्रदेश के तटीय क्षेत्रों में एक उष्णकटिबंधीय तूफान आया था, इसका नाम क्या था? गुलाब। तो इसका नामकरण किस देश ने किया था? तो पाकिस्तान ने किया था। गुलाब पाकिस्तान ने रखा था, जबकि आया कहाँ था ये? तो हमारा जो बे ऑफ बंगाल वाला क्षेत्र है वहाँ पे दक्षिण उड़ीसा और उत्तरी आंध्र प्रदेश के तटीय क्षेत्रों में।
अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं हम लोग। एक अक्टूबर 2021 को केंद्र सरकार ने किन चार दशक पुराने बोर्ड को भंग करने का आदेश दिया है? ये बड़ा पुराना एक आ, आ, मतलब यहाँ पे दशक पुराना एक बोर्ड था, चार दशक पुराना, उसको भंग करने का आदेश दिया है। तो ये आयुध निर्माणी बोर्ड, और इसको जो भंग करेंगे उसके बाद सात नए रक्षा सार्वजनिक उपक्रमों की स्थापना की जाएगी। जब ये भंग होगा तो सात नए रक्षा उपक्रम बनाए जाएंगे। अमेजन इंडिया ने हाल ही में भारत में किस नाम से वैश्विक कंप्यूटर विज्ञान शिक्षा कार्यक्रम शुरू किया है? वैश्विक कंप्यूटर विज्ञान शिक्षा कार्यक्रम, कंप्यूटर की विज्ञान शिक्षा दी जाएगी अमेजन इंडिया के द्वारा, तो उसका नाम उन्होंने क्या रखा है? Amazon future engineer. तो वैसे पूछा जाएगा कि अमेजन फ्यूचर इंजीनियर किसका कार्यक्रम है, तो सीधा अमेजन लिखा हुआ है तो अमेजन इंडिया का हो गया। वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? सेवेंटी फर्स्ट है इसमें वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2021। वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी कौन करता है? तो ये लंदन स्थित एक इकोनॉमिस्ट इम्पैक्ट है, उसके द्वारा निर्मित है। नेक्स्ट पे आते हैं कि वह राज्य सरकार जिसने एक नवंबर 2021 से मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना की शुरुआत की है। तो ऐसे ही डायरेक्टली पूछ सकता है कि मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार किसकी, किस राज्य सरकार की योजना है? तो मुख्यमंत्री रा, राशन आपके द्वार मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। कोविड नाइन्टीन टीकाकरण अभियान शुरू होने के लगभग नौ महीने के भीतर भारत ने किस दिन सौ करोड़ के टीके का टीकाकरण का विश्व कीर्तिमान बनाया? तो ये डेट इंपॉर्टेंट है, इसको आप टिक कर लीजिए, क्योंकि यूपी यूपी में पहले भी डेट्स पूछी गई हैं, पोलियो की डेट्स पूछी गई है, तो और भी कई चीज़ों की पूछी गई है, तो डेट्स तो आती हैं। तो ये सौ करोड़ का कीर्तिमान बना है टीकाकरण में, तो पूछी जा सकती है। तो ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर, तो ऐसे भी याद कर सकते हैं, 2021 है, 20 वाला जो जीरो है उससे आप अक्टूबर याद कर लें, और बाद में जो 21 है उससे 21 हो जाएगा। तो अक्टूबर ट्वेंटी फर्स्ट दो हज़ार इक्कीस में जीरो जो है अक्टूबर ट्वेंटी फर्स्ट। अच्छा, ये जो लगा किसको था सवा टीका, सवा करोड़ जो टीका था, तो वो लगा था यहाँ पे रा, राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल है दिल्ली में, तो वहाँ पे अरुण राय जो व्यक्ति हैं उनको लगा था। और अगर फर्स्ट की बात करें, अगर आपको याद हो तो फर्स्ट जो लगा था वो लगा था एम्स के एक सफाई कर्मचारी थे मनीष कुमार, उनको लगा था। तो सौ करोड़ टीकाकरण का विश्व कीर्तिमान किस दिन भारत ने मनाया? ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर 2021 को। हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने किस जिले में सेवा ही संगठन कार्यक्रम के तहत Modi van, mobile medical van की शुरुआत की है? तो ये कौशाम्बी उत्तर प्रदेश में की है। कहाँ पे? कौशाम्बी उत्तर प्रदेश में मोदी वैन, मोदी वैन की शुरुआत कहाँ की की? कौशाम्बी उत्तर प्रदेश। और मोदी वैन है क्या एक्चुअली में? Mobile medical van.
सुदूर गांवों को सरकारी सेवाएं प्रदान करने के लिए हाल ही में किस राज्य ने प्रशासन गांव के संग प्रशासन गांव के संग अभियान की शुरुआत की कि तो राजस्थान ने। उन्होंने कहा कि जो प्रशासन है वो गांव तक पहुंचे और इसलिए प्रशासन गांव के संग राजस्थान राज्य द्वारा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि नीति आयोग ने किस संस्था के सहयोग से भारत के भू स्थानिक ऊर्जा मानचित्र को लॉन्च किया है? तो इसरो और ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार के साथ मिलकर नीति आयोग ने ये भू स्थानिक ऊर्जा मानचित्र लॉन्च किया है कि अंदर जो है हमारे क्या पोटेंशियल है भू स्थानिक ऊर्जा का। तो इसरो और ऊर्जा मंत्रालय और नीति आयोग ने तीनों लोगों ने मिलकर इसे जारी किया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस भारतीय संस्थान द्वारा छोड़े गए कॉर्निया से हाइड्रोजेल विकसित करने में सफलता प्राप्त की, जिसे कॉर्नियल प्रत्यारोपण के समय के रूप में प्रयोग किया जा सकता है? तो आईआईटी हैदराबाद के जो हैं साइंटिस्ट, तो उन्होंने क्या किया कि जो कॉर्निया मतलब बेकार हो जाता है जब व्यक्ति डेड हो जाता है या वैसे भी, तो उससे हाइड्रोजेल जो होता है उससे विकसित करके, और जब कॉर्निया किसी का प्रत्यारोपण होता है, जैसे डोनेट करते हैं आइस, तो कॉर्निया जो प्रत्यारोपण किया जाता है तो उसके विकल्प के रूप में इसका प्रयोग किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 अक्टूबर 2021 को कहाँ से स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है कि स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 की शुरुआत कहाँ से हुई है? दिल्ली से हुई है। स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 दिल्ली से शुरुआत हुई है। 2 अक्टूबर 2021 को गांधी जयंती के अवसर पर कहाँ पर दुनिया के सबसे बड़े खादी राष्ट्रीय ध्वज का अनावरण किया गया? तो दुनिया का सबसे बड़ा जो खादी राष्ट्रीय ध्वज है वो बनाया गया लेह में, यहाँ पे अनावरण हुआ लेह में। 4 अक्टूबर से 15 अक्टूबर 2021 के बीच भारत ने किस देश के साथ मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास, तो ये डेट्स वगैरह इंपॉर्टेंट नहीं होती, इसमें बस इतना याद रखना है कि मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास किसके साथ किया गया? तो भारत और श्रीलंका, श्रीलंका और भारत मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन एक आ सकता है कि मेरा घर मेरे नाम योजना को लॉन्च किया है, मेरा घर मेरा नाम मेरे नाम, तो मेरा घर मेरे नाम योजना को लॉन्च किया है पंजाब ने। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत को 2022 से 24 की अवधि के लिए अक्टूबर 2021 में संयुक्त राष्ट्र संघ के किस निकाय का सदस्य चुना गया है? तो मानवाधिकार जो परिषद है यूएनएचआरसी जो है उसमें भारत सदस्य रहेगा 2022 से 24 की अवधि के लिए। सार्वजनिक परिवहन में रोप रोपने रोपने वैसे गलत लिखा है, ये रोपवे होना चाहिए, यहाँ पे ये रोपवे होगा।
तो सार्वजनिक परिवहन में रोपवे सेवाओं का उपयोग करने वाला भारत का पहला शहर बनेगा तो वाराणसी है। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि वाराणसी से पहले दो सिर्फ विश्व के शहर हैं, एक बोलिविया और एक मेक्सिको सिटी। दो शहर हैं जहाँ पे मतलब जो सार्वजनिक जो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन होता है उसमें रोपवे सेवाएं जो ऊपर ऊपर जाती हैं तो वो वाराणसी में भी शुरू होंगी। हाल ही में किसे गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष चुना गया? डॉक्टर नीमा बेन आचार्य। गुजरात विधानसभा की पहला पहली महिला अध्यक्ष चुना गया डॉक्टर नीमा बेन बेन आचार्य। नेक्स्ट पॉइंट है कि डीआरडीओ द्वारा आकाश प्राइम मिसाइल का सब पहला सफल परीक्षण कब किया गया? तो आई थिंक ये डेट इंपॉर्टेंट नहीं है। आकाश प्राइम जो है मिसाइल ये इंपॉर्टेंट है, इसकी मार शायद एक हज़ार से दो हज़ार किलोमीटर के आसपास है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि असम के घरों में दिमासा समुदाय द्वारा चावल से निर्मित शराब जो होती थी उसको जीआई टैग मिला है, उसका नाम क्या है? जुडिमा। तो क्वेश्चन आ सकता है कि दिमासा समुदाय द्वारा चावल से निर्मित शराब उसका नाम क्या है? तो जुडिमा है। हाल ही में अदालतों से जेलों में ई प्रमाणित प्रतियों को स्थानांतरित करने के लिए उच्चतम न्यायालय ने किस इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली को लागू किया है? फास्टर। तो जब भी कभी आएगा वन लाइनर क्वेश्चन इस पे बनेगा कि फास्टर क्या है, F A S T R, fast and secure transmission of electronic record. तो यही जो है फास्टर, आपका इसका फुल फॉर्म भी याद रहेगा तो आपको आइडिया लग जाएगा कि इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स होते हैं उनको फास्ट तरीके से ट्रांसफ़र किया जा सकता है। ये और जुड़ा है किससे? अदालतों सो जे, जेलों में जो ई प्रमाणित प्रतियाँ जाती हैं उनसे जुड़ा है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, एक बिजॉय सांस्कृतिक महोत्सव है। ऐसे ही पूछा जाएगा कि बिजॉय सांस्कृतिक महोत्सव का संबंध किससे है, या उल्टा इससे पूछा जाएगा कि 1971 के भारत पाक की युद्ध की जो स्वर्ण जयंती के अवसर पर भारतीय सेना ने एक मतलब कार्यक्रम का आयोजन किया, उसका नाम क्या है? तो बिजॉय सांस्कृतिक महोत्सव और 1971 के भारत पाक युद्ध की स्वर्ण जयंती के अवसर पर मनाया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि सितंबर 2021 में जारी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग 2021 में भारत को रैंकिंग प्रदान की गई, तो 20वीं रैंकिंग है। और स्टार्टअप जो ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग है वो जारी कौन करता है? तो स्टार्टअप ब्लिंक द्वारा जारी की जाती है और इसमें रैंकिंग है भारत की 20। वह राज्य जहाँ के वन विभाग द्वारा ये राज्य के पहले पालमेटम का उद्घाटन किया है। ये राज्य के पहले पालमेटम, पालमेटम का एक प्रकार से है बागवानी से जुड़ा हुआ है, तो ये उत्तराखंड में शुरू किया गया है। नैनीताल के हल्द्वानी, हल्द्वानी नैनीताल में आता है, तो वहाँ पे विकसित पालटेमा में ताड़ की 110 प्रजातियाँ शामिल हैं, तो एक प्रकार की बागवानी है ये। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आयुष्मान भारत डिजिटल, आयुष्मान भारत और इसके बाद ये डिजिटल इम्पोर्टेंट है, डिजिटल मिशन की शुरुआत कब की? तो ये ट्वेंटी सेवन्थ सितंबर 2021 को की।
आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत कब? 27 सितंबर 2021। नागालैंड का वह उत्पाद जिसे सितंबर जीआई टैग मिला है, एक नागालैंड का उत्पाद है जिसे बोला जाता है मीठा खीरा, इसको जीआई टैग मिला है। तो मीठा खीरा कहाँ का है, जीआई टैग से जुड़ा हुआ है, तो नागालैंड का हो गया। नेक्स्ट पे आते हैं कि भारतीय वायुसेना का अगला अध्यक्ष, वायुसेना देखिए यहाँ पे वायुसेना की बात हो रही है, का अगला अध्यक्ष जो है वो कौन बनाया गया है? तो ये हैं marshal Vivek Ram Chaudhari, V R Chaudhari. और इनके पहले कौन थे? के एस भदौरिया, के एस भदौरिया थे इनके पहले। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि चौबीस से अट्ठाईस सितंबर 2021 के मध्य पहला हिमालय फिल्म महोत्सव कहाँ पर आयोजित किया गया? तो सीधी इंपॉर्टेंट इसमें जो लाइन है वो इंपॉर्टेंट है कि पहला हिमालय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो लेह लद्दाख में। नेक्स्ट है हिमालय, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर दुनिया के सबसे ऊंचे EV electronic vehicle charging station का उद्घाटन किया गया? तो वो किया गया लाहौल स्पीति के काजा गांव में, काजा गांव में। तो यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा कि दुनिया के सबसे ऊंचे इलेक्ट्रॉनिक जो व्हीकल चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन कहाँ, तो वो सीधा लद्दाख भी याद रखें या लाहौल स्पीति याद रखें, काजा गांव भी आ सकता है, तो लाहौल स्पीति के काजा गांव में। अगले पॉइंट की ओर बढ़ें तो ये है कि विश्व बौद्धिक संगठन द्वारा जो एक वैश्विक नवाचार सूचकांक जारी किया गया उसमें भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान इसमें फोर्टी सिक्स्थ है, वैश्विक नवाचार सूचकांक में फोर्टी सिक्स नंबर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नरेंद्र मोदी जी ने राज्यसभा सभापति वेंकैया नायडू और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के साथ संसद टीवी को कब लॉन्च किया? अब राज्यसभा और लोकसभा अलग अलग से टीवी नहीं है, उनका एक नाम हो गया है संसद टीवी। तो ये डेट इंपॉर्टेंट I think नहीं है, पंद्रह सितंबर दो हज़ार इक्कीस। संसद टीवी जो दोनों को मर्ज करके नाम रखा गया है ये इंपॉर्टेंट है। और इसके जो सीईओ बने हैं वो हैं रवि कुमार। संसद टीवी के सीईओ कौन बने हैं? रवि कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सिक्सटी फर्स्ट सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो नागालैंड में हुआ। सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क का उद्घाटन नागालैंड में। नेक्स्ट पॉइंट इंपॉर्टेंट है ये कि भारत सरकार के किस मंत्रालय द्वारा जो है शहरी स्वयं सहायता समूह का जो उत्पादन होता था उनको अगर बेचना है, विपणन करना है, तो ब्रांड क्या है, उसका लोगो क्या है, तो वो सोन चिरैया है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये लोगो किसने जारी किया? आवास एवं शहरी मंत्रालय ने। तो जो शहरी स्वयं सहायता समूह होंगे उनका जब उत्पाद जाएगा तो उसमें सोन चिरैया का ब्रांड या लोगो होगा।
अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। राजस्थान का वह उत्पाद जिसे हाल ही में सरकार द्वारा जीआई टैग मिला है, तो सोजत मेहंदी। सोजत मेहंदी कहाँ की है? राजस्थान की। इसको जीआई टैग मिला है, सोजत मेहंदी। एक अध्ययन हुआ है हाल ही में, तो उसमें यह है कि ना केवल भूजल में बल्कि खाद्य श्रृंखला जो होती है, खाने के आइटम्स हैं, उनमें भी आर्सेनिक प्रदूषण पाया गया है। तो ये कहाँ? बिहार में। तो बिहार में ना केवल भूजल में बल्कि खाद्य श्रृंखला में भी आर्सेनिक अब मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग कि टाइम मैगजीन जो है उसने सौ जो दुनिया के प्रभावशाली व्यक्ति हैं उनकी सूची में किन तीन भारतीयों को शामिल किया है। तो तीन भारतीय उसमें संभावना भी है कि नरेंद्र मोदी जी हैं, मुख्यमंत्री ममता जी हैं और सीरम इंस्टीट्यूट के अदर पूनावाला हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं कि एनसीआरबी का जो आंकड़ा आया है उसके अनुसार सर्वाधिक हत्या के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो वो उत्तर प्रदेश है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं कि A I R S T E, इसको आई रास्ते रास्ते भी आप कह सकते हैं, रास्ते से आप एक लिंक भी आ जाएगा कि केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने इसको लॉन्च किया है, आई रास्ते। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं कि भारत का पहला कार्बन कैप्चर प्लांट, पहला कार्बन कैप्चर प्लांट कहाँ शुरू किया गया? तो टाटा स्टील द्वारा जमशेदपुर वर्क्स में। भारत का पहला carbon capture plant Tata steel द्वारा जमशेदपुर वर्क्स में। शिक्षा की भाषा को दूर करने के लिए एक संस्थान है, उसने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, प्रोजेक्ट उड़ान। तो कई बार हमें लगेगा कि प्रोजेक्ट उड़ान किसी मंत्रालय की स्कीम हो सकती है, कुछ हो सकती है, लेकिन आईआईटी बॉम्बे है और इसने शिक्षा की भाषा को दूर करने के लिए प्रोजेक्ट उड़ान को लॉन्च किया है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। नेक्स्ट हमारा है कि आंध्र प्रदेश के तटीय क्षेत्रों व उड़ीसा के कुछ क्षेत्रों में एक तो चक्रवाती भीषण तूफान आया था। हम लोगों ने अभी ठीक थोड़े समय पहले ही इसको डिस्कस किया कि गुलाब गुलाब ही आया था वहाँ पे। तो ये चक्रवात का नाम भी किसने दिया था, याद करें आप, रिकॉल करेंगे तो पाकिस्तान, पाकिस्तान ने इसका नाम दिया था। भारत में पहली बार 19 से 20 नवंबर 2021 को वैश्विक बौद्ध सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो नालंदा बिहार में। वैश्विक बौद्ध सम्मेलन का आयोजन भारत में पहली बार कहाँ पे? नालंदा बिहार में। हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो से औपचारिक रूप से जुड़ने वाली पहली निजी कंपनी, यहाँ पे निजी कंपनी की बात है, तो स्काई रूट एरो स्पेस निजी कंपनी है जो इसरो से जुड़ी जुड़ेगी औपचारिक रूप में। अगले पॉइंट की ओर बढ़े।
वह IT company जिसने हाल ही में digital skill programme spring board, अब सीधे तौर पे पूछ सकते हैं कि स्प्रिंग बोर्ड किसने लॉन्च किया है, तो इन्फोसिस ने लॉन्च किया। और ये क्या है, तो डिजिटली स्किल करने का एक प्रोग्राम है स्प्रिंग बोर्ड, इन्फोसिस ने लॉन्च किया। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय जो गाय है उसको राष्ट्रीय पशु घोषित करने का निर्देश किसने दिया था, तो इलाहाबाद हाई कोर्ट उत्तर प्रदेश जो है उसने, इलाहाबाद हाई कोर्ट उत्तर प्रदेश का उसने जारी किया था। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में पैदा होने वाली धान की प्रजाति जिसे जीआई टैग मिला है, तो ये अब कहाँ से संबंधित है, मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले से, और धान की प्रजाति है जो चिन्नौर, इसको जीआई टैग प्रदान किया गया है। हाल ही में किस नाम से भारत की पहली तैरती मिसाइल परीक्षण रेंज, मतलब तैर भी रही है और मिसाइल परीक्षण हो जाएगा उससे, तो I N S Anvesh नाम से भी अन्वेष, अन्वेषण का मतलब होता है किसी चीज़ को मतलब खोजना, तो तैरती मिसाइल परीक्षण, परीक्षण पर क्या है, एक प्रकार का खोज हो गई, तो ऐसे जोड़ सकते हैं I N S Anvesh, Bharat की पहली तैरती मिसाइल परीक्षण रेंज। हाल ही में पावर सेक्टर में साइबर सिक्योरिटी लागू करने वाला देश का पहला राज्य बना, कि पावर सेक्टर बड़ा इंपॉर्टेंट है उसमें साइबर सिक्योरिटी होनी चाहिए, तो वो राज्य है हमारा मध्य प्रदेश। पावर सेक्टर में साइबर सिक्योरिटी लागू करने वाला देश का पहला राज्य मध्य प्रदेश। देश की पहली लग्जरी बस वोट सेवा हाल ही में कहाँ पर शुरू की गई, तो श्रीनगर में। पहली लग्जरी बस वोट सेवा श्रीनगर में शुरू की गई। 16 से 18 सितंबर 2021 के बीच भारतीय सेना प्रमुखों का कॉन्क्लेव जो है वो कहाँ आयोजित किया गया, तो नई दिल्ली में। भारतीय सेना के जो प्रमुख थे वो मिले कहाँ पे, नई दिल्ली में। कुछ पॉइंट लेस इंपॉर्टेंट हैं तो उसमें उतना ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए उनको तेज़ी से चलेंगे, और जो पॉइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनमें फोकस ज़्यादा रहेगा, रिपीट उससे ज़्यादा किया जाएगा। नेक्स्ट है, जैसे ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि डेनमार्क के foundation for environment education F E E ने किन दो भारतीय समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाण जो पत्र होता है वो दिया है, तो कौन से दो हैं, कोलन तमिलनाडु का और ईडन पुडुचेरी के। तो अब संख्या टोटल कितने हो गई जो ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र भारत में पा चुके हैं, तो वो हो गए हैं टेन। इन दोनों के पास पाने के बाद कितने हो गए, टेन। इसमें ये है कि वैसे वर्ल्ड लेवल पे अगर देखें तो बहुत सारे जो, जो समुद्र तट हैं उनको ब्लू फ्लैग मिल चुका है, और उनकी सीमा मतलब संख्या जो है चार हज़ार आठ सौ बीस है, समझ सकते हैं आप, बहुत ज़्यादा है। लेकिन इंडिया में बड़े कम मिले हैं, दस। तो दस पे भी क्वेश्चन आ सकता है, अगर डेप्थ में वो जाता है कि दस में से चार दे देगा या तीन सही देगा, एक को हटाना पड़ेगा, तो दो अभी रिसेंट के हो गए। और वैसे एक शिवराजपुर है गुजरात का, एक घोघला है दीव का, एक कप्पड़ है केरल का, ऋषिकोंडा, ऋषिकोंडा करके है आंध्र प्रदेश का, गोल्डन है जो पुरी का है, उड़ीसा में आता है, और राधानगर जो है अंडमान एंड निकोबार का है, और दो हैं कर्नाटक के, कासरकोड और पदुबिद्री। तो ये सिर्फ एक बार आपने सुन लिया काफ़ी है, बाकी इंपॉर्टेंट यही है कि कोवलन तमिलनाडु, ईडन पुडुचेरी, जो अभी हाल ही में ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र पाए हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने किस देश के सहयोग से मन्नार की खाड़ी में एक ऊर्जा द्वीप, तो ऐसे ही क्वेश्चन सीधे तौर पे बनेगा कि एक मन्नार की खाड़ी में एक ऊर्जा द्वीप बनाने की घोषणा तमिलनाडु सरकार ने किस देश के साथ मिलकर की है, तो वो डेनमार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुरक्षा पर कैबिनेट समिति ने सितंबर 2021 में 56C 295 मेगावाट विमान को किस देश से खरीदने की मंजूरी दी है? स्पेन से। 56C 295 मेगावाट विमान, मेगावाट लगा ऐसा लग रहा है बिजली उत्पादन हो रहा है, तो याद रखना है कि 56C 295 मेगावाट विमान जो है भारत कहाँ से खरीदने खरीदेगा? स्पेन से। अभी हाल ही में टू प्लस टू मंत्री स्तरीय संवाद हुआ है किसके साथ? सितंबर में ऑस्ट्रेलिया के साथ। हालांकि पहले भी अमेरिका और के साथ हो चुका है, जापान के साथ हो चुका है, और इधर जो आगे होने की संभावना है वो रसिया के साथ है, लेकिन अभी अगर सितंबर में आपसे पूछता है तो वो ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारा कि भारत ने जो किस नाम से पहले बैलिस्टिक मिसाइल और उपग्रह ट्रैकिंग जहाज, वो एक बैलिस्टिक मिसाइल और उपग्रह ट्रैकिंग जहाज को लॉन्च किया है, तो आईएनएस ध्रुव, ये इंपॉर्टेंट है। तो भारत के पहले बैलिस्टिक मिसाइल और उपग्रह ट्रैकिंग जहाज को लॉन्च किया, उसका नाम क्या है? आईएनएस ध्रुव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेडिसिन फ्रॉम द स्काई योजना, ज़्यादा ऊपर की डिटेलिंग की ज़रूरत नहीं है। मेडिसिन फ्रॉम द स्काई योजना कहाँ शुरू की गई है? तो वो तेलंगाना में शुरू की गई है। ये ऐसा है कोविड नाइन्टीन के दौरान मेडिसिन जो है वो ड्रोन के थ्रू आ जाए या किसी तरीके से, तो medicine from the sky Telangana से जुड़ी है। किसानों को छोटे अनाज की जो छोटे अनाज होते हैं उनके फसलों के उचित दाम मिल सके, तो एक मिशन शुरू किया गया है, बाजरा मिशन। ये किससे, किस राज्य का है? तो बाजरा मिशन जो है वो किस राज्य में शुरुआत की गई है? चार ऑप्शन दे सकते हैं कि एमपी, छत्तीसगढ़, यूपी, बिहार। तो बाजरा मिशन जो है छत्तीसगढ़ में शुरू किया गया। नेक्स्ट है कि केंद्र प्रायोजित पीएम कुसुम योजना के अंतर्गत सोलर पंप लगाने में कौन सा राज्य देश में शीर्ष है? मतलब जो सोलर पंप आधारित पंप सेट है उसको सबसे ज़्यादा लगाया है वो हरियाणा है।
हरियाणा राज्य ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे बड़ी, भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी का उद्घाटन सितंबर 2021 में कहाँ पे किया गया? तो रानी खेत उत्तराखंड। सबसे बड़ी भारत की है ओपन एयर फर्नरी। फर्नरी मतलब होता है फर्न जो होते हैं, छोटे छोटे पौधे होते हैं, तो उनका एक मतलब एक पूरा वहाँ पे बहुत सारे पौधे हैं और उनका उद्घाटन कहाँ किया गया? रानी खेत उत्तराखंड। ये एक है भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन प्राधिकरण केंद्र इन स्पेस के अध्यक्ष हाल ही में किसको नियुक्त किया गया? तो पवन कुमार गोयनका। भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन प्राधिकरण केंद्र के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है पवन कुमार गोयनका नियुक्त की गई। हाल ही में सैटेलाइट फ़ोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान। सैटेलाइट फ़ोन से लैस होने के कारण क्या होगा कि कम्युनिकेशन बेहतर हो जाएगा। तो ये कहाँ पे हुआ है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, असम। उत्तराखंड के किस मंदिर को केंद्र सरकार ने एडॉप्ट अ हेरिटेज प्रोजेक्ट में शामिल किया गया? तो ये नारायण कोटी मंदिर है उत्तराखंड का, ये शामिल किया गया है एडॉप्ट अ हेरिटेज प्रोटेक्ट प्रोजेक्ट में। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। भारत का वह रेलवे स्टेशन जो जहाँ पे खाना जो है वो अच्छी गुणवत्ता के कारण उसको फाइव स्टार जो प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है, five star eat right station प्रमाण पत्र प्रदान किया गया, तो वो है चंडीगढ़। मतलब आप जा सकते हैं और बिना कुछ सोचे समझे खा सकते हैं। इनका कहने का मतलब ये है कि वहाँ पे खाना जो है वो उच्च गुणवत्ता का पौष्टिक भोजन मिलेगा। नेक्स्ट पे आते हैं कि शिक्षा मंत्रालय द्वारा सात से सत्रह सितंबर के बीच में एक आ, मनाया गया है शिक्षक पर्व। शिक्षक पर्व उसकी थीम क्या थी इस बार? तो शिक्षक पर्व 2021 की थीम सीधे तौर पे पूछ सकता है, तो उसमें आ सकता है कि quality and sustainable school, quality and sustainable schools, learning from schools in India, ये उसकी थीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट है और आगे भी लंबे समय तक रहेगा क्योंकि ये थोड़ा आगे की बात है कि भारत किस वर्ष जी ट्वेंटी देशों के शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो 2023 में करने जा रहे हैं। और अगर आता है कि 2021 में शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ, जी ट्वेंटी देशों का शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ, तो वो कहाँ हुआ था? अभी इटली में। और नेक्स्ट कहाँ पे होगा? बाली, इंडोनेशिया में। और 2023 में कहाँ पे होगा? भारत में। भारत उसकी मेज़बानी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कहाँ पर भारत के सबसे ऊंचे एयर प्यूरीफायर फायर टावर, मतलब हवा को शुद्ध करेगा, वो टावर कहाँ पर लगाया गया? तो केंद्र शासित प्रदेश है चंडीगढ़। यहाँ पे एक भारत का सबसे ऊंचा एयर प्यूरीफायर फायर टावर लगाया गया।
देश के समस्त गांवों को ओडीएफ प्लस वाली स्थिति में त्वरित रूप से परिवर्तित करने के लिए जल शक्ति मंत्रालय, ये कुछ क्वेश्चन अभी हाल ही में आया भी था एक एग्जाम में कि जो एक सुजलाम अभियान है, सौ दिवसीय सुजलाम अभियान है, वो किस मंत्रालय से जुड़ा है? तो वो जल शक्ति मंत्रालय से जुड़ा है। और इसका मतलब एक प्रकार से उद्देश्य क्या है या किसको दर्शाता है? तो ये दर्शाता है गाँव को ओडीएफ प्लस वाली स्थिति में त्वरित रूप से परिवर्तित करने के लिए। आगे आते हैं कि ओडिशा के वन और पर्यावरण विभाग ने हेरा जो हीराकुंड जलाशय है तो उसमें तीन द्वीप हैं, उसमें से किस एक को दर्शनीय स्थल के रूप में चुना है? तो उस हम चुना गया है कैटल आइलैंड, मवेशी द्वीप। कैटल का मतलब मवेशी द्वीप, तो कैटल आइलैंड को चुना गया है। हीराकुंड जलाशय में तीन द्वीप जो हैं वहाँ पे एक को चुना गया है दर्शनीय रूप में और उसका नाम है कैटल आइलैंड। आगे बढ़ते हैं हम लोग। सेना उपमुख रहे लेफ्टिनेंट जनरल गुरप्रीत गुरमीत गुरमीत सिंह को राज्यपाल कहाँ का बनाया गया? उत्तराखंड का। तो बस सीधा क्वेश्चन है कि उत्तराखंड के राज्यपाल कौन बने हैं हाल ही में, तो गुरमीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन ने नौला फाउंडेशन के सहयोग से हिमालय दिवस का आयोजन किया, जिसकी इस वर्ष की थीम क्या थी? तो एक इंपॉर्टेंट है कि हिमालय दिवस कब मनाया जाता है? 9 सितंबर। और दूसरा है कि इसकी थीम क्या थी? तो contribution of Himalayas and our responsibilities. तो हिमालय ने क्या कंट्रीब्यूट किया और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है उसके प्रति, तो contribution of Himalayas and our responsibilities. Next है कि ट्रांसजेंडरों को एक प्रतिशत आरक्षण देने वाला भारत का पहला राज्य कर्नाटका। कर्नाटका ने ट्रांसजेंडरों को एक प्रतिशत आरक्षण दिया। हाल ही में राज्य की जनता को मुफ्त पानी उपलब्ध कराने वाला देश का पहला राज्य। देखिए यहाँ पे एक टर्म इंपॉर्टेंट है, मुफ्त पानी। मुफ्त पानी उपलब्ध करा रहा है गोवा। और आगे अगर एक क्वेश्चन आप देखेंगे तो आएगा कि गुणवत्ता मतलब सभी को गुणवत्ता युक्त पानी कौन उपलब्ध करा रहा है, तो वहाँ पे ऑप्शन आएगा उड़ीसा सही होगा। तो मुफ्त में गोवा है और जब गुणवत्ता युक्त पानी सभी को उपलब्ध कराने की बात होगी तो वो उड़ीसा आएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कि 4 सितंबर 2021 को संपन्न त्रिपक्षीय कार्बी शांति समझौता जो है, तो सीधे तौर पे इसमें आता है कि कार्बी शांति समझौता किस राज्य से जुड़ा है, तो वो असम से जुड़ा है। तो ये त्रिपक्षीय इसलिए है क्योंकि भारत सरकार है और असम सरकार है और जो विद्रोही गुट थे वो तीनों के बीच समझौता हुआ है। ये हालांकि पहले भी हुए हैं समझौते, पंचानवे में हुआ है, 2011 में भी हुआ है और ये 2021 का समझौता है।
Drug controller general of India ने क्लिनिकल परीक्षण के लिए सितंबर 2021 में किस स्वदेशी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को मंजूरी दी है? तो कार्बो, कार्बेवैक्स, कार्बेवैक्स है, ये वैक्सीन को मंजूरी दी है क्लिनिकल ट्रायल के लिए कि आप ट्रायल करिए, अगर सक्सेस है then okay go ahead. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कि श्रमिकों के बैठने के अधिकार को मान्यता देने के लिए एक विधेयक लाए हैं विधानसभा में, वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु की विधानसभा में एक विधेयक प्रस्तुत किया गया कि श्रमिकों, श्रमिक जो होते हैं उनके पास बैठने का अधिकार होना चाहिए। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो बेहद इम्पोर्टेंट है, आ, ये क्वेश्चन बनने वाला है, आ, ऐसे संभावना तो पूरी है कि आ, प्रधानमंत्री जी ने लाल किले की प्राचीर से देश को कब तक ऊर्जा स्वतंत्र होने का लक्ष्य निर्धारित किया है। ऊर्जा स्वतंत्र का मतलब है कि हम किसी भी डिपेंडेंट नहीं रहेंगे एनर्जी के सेक्टर में, तो वो लक्ष्य है 2047। ऑप्शंस बना देगा, 2045 दे सकता है, 60 दे सकता है, 70 वाला ला सकता है, तो ऐसे करके तो 2047 तक ऊर्जा स्वतंत्र हो जाएंगे। और जो वो शुद्ध ऊर्जा उत्सर्जन कम करने की बात थी वो थी 2070 तक। वो जो कॉप 26 मीटिंग हुई है वहाँ पे जो लक्ष्य तय किया गया वो 2070 तक है शुद्ध ऊर्जा उत्सर्जन वाला, और ये है ऊर्जा स्वतंत्र होने के बाद। अगले उसमें आते हैं कि तेरहवें ब्रिक्स, ब्रिक्स सम्मेलन ये नई दिल्ली में आयोजित किया था, उसकी थीम क्या थी? तो थीम थी निरंतरता, समेकन और सहमति के लिए अंतर ब्रिक्स सहयोग। निरंतरता, समेकन और सहमति के लिए अंतर ब्रिक्स सहयोग, तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की थीम। और नेक्स्ट है कि दुनिया के सबसे ऊंचे मूवी थिएटर का उद्घाटन। सबसे ऊंचे की बात आई तो यहाँ पे मूवी थिएटर कहाँ पे? लद्दाख स्थित लेह के पलदान, लद्दाख स्थित लेह के पलदान में। एनएसजी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड ने एक आतंक रोधी एक अभ्यास किया है हाल ही में, और उसका नाम क्या है? गांडीव अभ्यास। तो सीधे पूछ सकता है कि एनएसजी द्वारा हाल ही में आतंक रोधी अभ्यास जो किया गया उसका नाम क्या था? तो गांडीव अभ्यास। आर्म्ड जो फोर्सेस मेडिकल सर्विसेज की पहली महिला डायरेक्टर जनरल हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? आर्म जो फोर्सेस होती हैं मेडिकल सर्विसेज की पहली महिला डायरेक्टर जनरल को चुना गया है शीला सामंता मथाई। शीला सामंता मथाई को आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल सर्विसेज की पहली महिला डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया। वह बॉलीवुड अभिनेता जिसे हाल ही में दिल्ली सरकार ने अपने कार्यक्रम देश के मेंटर्स, ये पीछे भी फैक्ट डिस्कस किया कि देश के मेंटर्स से जुड़ने वाला कौन था, तो सोनू सूद जो थे वो जुड़े थे, ब्रांड एम्बेसडर जो हैं नियुक्त किया गया है तो वो हैं सोनू सूद।
नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग कि अगस्त 2021 के कोट डिलवोयर के आबिद जान में आयोजित ट्वेंटी सेवन जो यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन कांग्रेस के दौरान यूपीयू के किन दो प्रमुख निकायों के लिए भारत को चुना गया। तो ये यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन जो कांग्रेस हुई उसमें भारत को चुना गया है काउंसिल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन और पोस्टल ऑपरेशन काउंसिल। ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, आई थिंक आया भी है अभी हाल ही में, कि अफगानिस्तान में तालिबानियों का जो कब्जा हुआ और वहाँ से जो भारतीय और अफगानी मूल के लोगों को बाहर निकालने के लिए भारत सरकार ने किस अभियान के तहत उनको बाहर निकाला, तो ऑपरेशन देवी शक्ति। तो ऑपरेशन देवी शक्ति का संबंध है कहाँ से? अफगानिस्तान से भारतीय और अफगानी मूल के लोगों को बाहर निकालने के लिए। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने एक जो एक परियोजना का उद्घाटन किया, माई पैड माई राइट। तो ये किसके साथ मिल गया है? नाबार्ड और नैब फाउंडेशन के द्वारा। और इसका उद्घाटन कहाँ किया? माई पैड माई राइट जो परियोजना है इसका उद्घाटन किया त्रिपुरा के गोमती जिले के किल्ला गांव में। तो आई थिंक त्रिपुरा याद रखना चाहिए और किल्ला गांव अगर याद रख सकें, किल्ला गांव Tripura, my pad my right. Next है कि भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान के इंजीनियर हैं दोरजी आंगचुक। दोरजी आंगचुक, इन्हें क्या किया गया है कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल जो यूनियन है आईएयू का मानद सदस्य नियुक्त किया गया है दोरजी आंगचुक को। आगे की ओर बढ़े, देखिए ये क्वेश्चन अभी डिस्कस किया हुआ है पहले भी पॉइंट कि सुजलाम जो है वो अभियान किसने शुरू किया है, तो जल शक्ति मंत्रालय ने। नेक्स्ट है कि भारत की पहली हरित हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर निर्माण इकाई का अनावरण किस शहर में किया गया? तो भारत की पहली हरित हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर निर्माण इकाई, मतलब जो इसका काम है कि सी ओ टू को एक हाइड्रोजन उसमें कन्वर्ट कर देना ताकि जो कार्बन उत्सर्जन है उसमें मतलब कमी रहे। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। लेकिन हाइड्रोजन से रिलेटेड दो फैक्ट और इम्पोर्टेंट है, जब भी कभी आएंगे तो कंफ्यूज कर देंगे आपको कि देश की प्रथम हरित हाइड्रोजन परिवहन योजना, यहाँ पे हाइड्रोजन शब्द आया, एग्जाम में ऐसी ही कंफ्यूजन हो जाती है। तो देश की प्रथम हरित हाइड्रोजन परिवहन योजना का संबंध कहाँ से? लद्दाख से। और एक आता है, जब पॉइंट आता है कि भारत की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित ट्रेन कहाँ चलाई गई? परिवहन की बात थी तो लद्दाख, और भारत की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित ट्रेन चलाई गई वो हरियाणा। और ये जो पॉइंट हम अभी डिस्कस कर रहे हैं बेंगलुरु में, ये क्या है कि हरित हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर निर्माण इकाई है, ये एक यूनिट की बात हो रही। नेक्स्ट पे आते हैं वह राज्य जिसने हाल ही में सार्वजनिक, निजी और डिजिटल स्थानों में महिलाओं की सुरक्षा, चाहे वो सार्वजनिक पब्लिक प्लेस हो, प्राइवेट हो या डिजिटल कोई प्लेस हो, वहाँ पे महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित हो सके, उसके लिए एक पिंक पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट किसने लॉन्च किया है? केरल ने। ठीक है, पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट किस कहाँ पे शुरू किया गया? केरल में। केंद्र सरकार ने हाल ही में मेडिकल सीटों में ओबीसी के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? तो ट्वेंटी सेवन मेडिकल सीटों में ओबीसी के लिए आरक्षण कितना? Twenty seven percent. ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके शैक्षिक दस्तावेज जारी करने वाला देश का पहला राज्य। ब्लॉकचेन जो टेक्नोलॉजी है बेहद सुरक्षित टेक्नोलॉजी है, तो इसके आधार पे इसका प्रयोग करके शैक्षिक दस्तावेज जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र। नेक्स्ट है कि भारत की अध्यक्षता में संपन्न छठे इफ्सा सम्मेलन, इफ्सा मतलब इंडिया, ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका, तो <clears throat> इसका विषय क्या था? जनसांख्यिकी और विकास के लिए लोकतंत्र, जनसांख्यिकी और विकास के लिए लोकतंत्र। अगले पॉइंट की ओर हम लोग बढ़ेंगे। हाल ही में भारत किस भारतीय संस्थान ने दुनिया का पहला plant based smart air purifier विकसित किया है? Plant based smart air purifier दुनिया का पहला है ये आईआईटी रोपड़ ने। नेक्स्ट है कि 125वीं जयंती पर 125 रुपए की विशेष स्मारक सिक्के का अनावरण किनके मतलब जयंती पे किया गया? तो ये इस्कॉन जो है उसके संस्थापक थे श्रील भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद। श्रील भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद की एक सौ पच्चीसवीं जयंती पर नरेंद्र मोदी जी ने 125 रुपए के विशेष स्मारक सिक्के का अनावरण किया। नेक्स्ट है निसार जो उपग्रह है, इसरो और नासा का एक उपग्रह है संयुक्त रूप से, वो कब किया जाएगा? तो ये 2021 में। तो ऐसे ही पूछ सकता है कि निसार जो है किस आ, आ, कौन मिलके कर रहा है, इसरो और आ, कौन? तो इसरो और नासा मिलके कर रहे हैं इसको 2023 में। नेक्स्ट है पॉइंट हमारा कि हाल ही में भारत के कितने बाघ अभ्यारण्यों को वैश्विक संरक्षण सुनिश्चित बाघ मान्यता मानक मान्यता प्राप्त हुई है? तो वो चौदह हैं। ठीक है, आ, अगले पॉइंट की ओर आते हैं कि रूसी नौसेना के तीन से पच्चीसवें नौसेना दिवस समारोह में किस भारतीय नौसैनिक जहाज ने हिस्सा लिया? तो हमारे यहाँ से जहाज गया था आईएनएस तबर। तो रूसी नौसेना का एक दिवस मनाया जा रहा था तीन सौ पच्चीसवां, तो वहाँ पे हमारा जो जहाज़ गया वो आईएनएस तबर था। ये बड़ी इंपॉर्टेंट मतलब बुक है क्योंकि कंट्रोवर्सी जनरेट हुई इस बुक के उसमें कि sunrise over Ayodhya, sunrise over Ayodhya, इसके लेखक कौन है? तो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जो सलमान खुर्शीद थे वो इसके लेखक हैं। तो पूछा जा सकता है कि सनराइज ओवर अयोध्या जो पुस्तक हाल ही में विवादों में रही तो उसका संबंध किस नेता से है या किस व्यक्ति से है? तो सलमान खुर्शीद से। नेक्स्ट है कि C S I R आ, ने हाल ही में नेत्रहीन लोगों के लिए किस नाम की एक डिवाइस को विकसित किया है? तो दिव्य नयन, दिव्य नयन जो है वो नेत्रहीन लोगों के लिए। नेक्स्ट है कि पाँच अगस्त 2021 को कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध सौ प्रतिशत हंड्रेड परसेंट टीकाकरण करने वाला भारत का पहला शहर कौन बना? तो भुवनेश्वर, उड़ीसा। अब देखिए यहाँ पे एक कन्फ्यूज़न होगा कि आप एक पॉइंट पढ़ेंगे कि सौ प्रतिशत टीकाकरण करण करने वाला जिला, जब जिले की बात आएगी तो किन्नौर हिमाचल प्रदेश, जिले की बात किन्नौर हिमाचल, लेकिन जब शहर की बात आएगी तो भुवनेश्वर उड़ीसा। भारत की सबसे हल्की मेट्रो ट्रेन किस शहर में? पुणे में। ठीक है, सबसे हल्की मेट्रो ट्रेन पुणे। हल्दीबाड़ी चिन चिलाहाटी, हल्दीबाड़ी चिलाहाटी रेल लिंक सेवा किसके साथ शुरू की गई है? तो बांग्लादेश और भारत के बीच में। वह राज्य जिसने हाईटेक खेती को बढ़ावा देने के लिए कृषि कर्ण योजना, हाईटेक खेती बढ़ावा देने के लिए कृषि कर्ण योजना का संबंध है केरल से। नेक्स्ट है कि Discovery Sports Channel Euro Sports India किस बॉलीवुड अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो जॉन अब्राहम को। अगस्त 2021 में भारत और यूएई की नौसेना के बीच किस नाम से अभ्यास किया गया? तो ऐसे ही पूछ सकता है कि जायद तलवार जो 2021 का अभ्यास है या यह अभ्यास होता है किन दो देशों के मध्य होता है? भारत और यूएई के मध्य। नेक्स्ट, 11 अगस्त 2021 का राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस सामाजिक कार्यकर्ता के नाम पर स्मारक डाक टिकट जारी किया? तो चमन लाल के नाम पर, चमन लाल के नाम पे सामाजिक कार्यकर्ता थे, इनके नाम पे स्मारक डाक टिकट जारी किया गया। अगला है हमारा क्वेश्चन, ये देखिए अभी हमने ऊपर ही इसको डिस्कस किया है इस पॉइंट को कि भारत की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित ट्रेन, अब यहाँ पे ट्रेन की बात है तो हरियाणा, परिवहन की बात होती तो लद्दाख, और हाइड्रो इलेक्ट्रोलाइजर जो निर्माण इकाई की बात होती तो बेंगलुरु। नेक्स्ट है कि वैश्विक युवा विकास सूचकांक में भारत की रैंकिंग है वन ट्वेंटी सेकेंड, ठीक है, एक सौ बाईसवीं रैंकिंग है। दिल्ली के किस संस्थान पर पहली पशु, दिल्ली के किस संस्थान पर पहली पशु डीएनए प्रयोगशाला रोहिणी, रोहिणी में, ठीक है। आईटीबीपी बटालियन जो होती है उसमें पहली महिला कमांडर बनी है प्रकृति और दिशा। आईटीबीपी बटालियन में शामिल होने वाली पहली महिला कमांडर बनी प्रकृति और दिशा। 14 अगस्त 2021 को नास्कॉम है, NASSCOM N A double S C O M, तो नास्कॉम द्वारा आयोजित experience A I artificial intelligence summit में A I game changer award किसे, किस राज्य ने जीता है? तो तेलंगाना ने।
भारत की जो देश की जो पहली वाटर प्लस सिटी घोषित किया गया इंदौर, ये क्वेश्चन काफ़ी चर्चा में रहा है, बन भी सकता है कि वाटर प्लस सिटी घोषित किया गया तो इंदौर को किया गया। अगस्त 2021 में एक इसरो का प्रक्षेपित मिशन था, वो असफल हो गया था, जी सैट वन वन जो था असफल हो गया था। भारत के पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की थीम रखी गई है, तो पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस जब आएगा तो उसकी थीम क्या है? Nation first always first, nation first always first. कब? सेवेंटी फिफ्थ। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है ये। भारत सरकार द्वारा पहली बार विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस कब मनाया गया? तो चौदह अगस्त को। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, डेट पूछी जा सकती है इसकी कि विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस चौदह अगस्त 2021 को पाकिस्तान निर्माण के दिन। भारत का पहला ड्रोन फॉरेंसिक अनुसंधान केंद्र, पहला ड्रोन फॉरेंसिक अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया? केरल में। ठीक है, ये भी ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं कि भारत का पहला ड्रोन फॉरेंसिक अनुसंधान किस राज्य में स्थापित किया गया, तो केरल, तमिलनाडु ऐसे देके कंफ्यूज करेगा, तो केरल याद रखना है, ड्रोन फॉरेंसिक अनुसंधान केंद्र। हरियाणा के किन दो जो स्थान है उनको रामसर सूची में शामिल किया गया है हाल ही में, तो दो हैं सुल्तानपुर और भिंडावास। तो इससे जुड़ा और भी एक फैक्ट है, इंपॉर्टेंट है, एक्स्ट्रा पॉइंट, कि रामसर सूची में भारत के स्थल अब कितने हो गए? 46 हो गए। और दो ये स्थल जो है हरियाणा के, और इसी के साथ दो थे राजस्थान के, बधवाना, बधवाना और थोल। बधवाना और थोल को शामिल किया गया, और इधर हरियाणा के सुल्तानपुर और भिंडावास को, तो 46 हो गए। नेक्स्ट है, भारत सरकार के सामाजिक न्याय मंत्रालय द्वारा अगस्त 2021 में किस नाम से ई अध्ययन मंच, मतलब इलेक्ट्रॉनिक जो है अध्ययन किया जाएगा, तो ये तपस। सीधे तौर पे ऐसे ही कई बार पॉइंट पूछ लेते हैं तपस क्या है, तो तपस क्या है? ई अध्ययन मंच है। भारत बायोटेक द्वारा किस नाम से पहली नेजल वैक्सीन का लोगों पर परीक्षण शुरू किया गया? नेजल मतलब नाक से वैक्सीन वाला, तो परीक्षण शुरू किया गया तो B B V one fifty four, B B nasal vaccine, ठीक है, B B V one fifty four. दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रिफर्बिश जीन बैंक उद्घाटन कहाँ पर किया गया? नई दिल्ली में। दूसरा सबसे बड़ा है दुनिया का, नई दिल्ली में रिफर्बिश जीन बैंक, यहाँ पे जीन को संरक्षित किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि वह केंद्र शासित प्रदेश जहाँ भारतीय नौसेना द्वारा चार सौ किलोमीटर लंबा जज्बा ए तिरंगा रिले मैराथन का आयोजन किया गया, तो ये जम्मू कश्मीर में किया गया। कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में। और अपने नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं।
अगस्त 2021 में भारत ने किस देश से A K one zero three assault rifle खरीद के समझौते पर हस्ताक्षर किया? A K one zero three, one zero three रूस, A K one zero three assault rifle रूस से खरीदेगा भारत, ठीक है, समझौता हुआ है। वह राज्य जहां अगस्त 2021 में देश का पहला अल्कोहल म्यूजियम ऊपर डिस्कस किया है, गोवा में, ठीक है। आ, ये है कि भारत ने किस देश के साथ mega greater male connectivity project, mega greater male connectivity project पर हस्ताक्षर किए हैं? तो मेगा, ऐसे ही सिंपल सा एक पॉइंट बन सकता है कि mega greater male connectivity project किस देश के साथ भारत ने हस्ताक्षरित किए हैं, तो मालदीव, मॉरिशस ऐसे करके आ जाएगा, तो मालदीव है उसमें। ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स में भारत की रैंकिंग दूसरी है। ये इंपॉर्टेंट है पॉइंट इसलिए क्योंकि भारत ने अभी हाल ही में अमेरिका को छोड़ा है इसमें पीछे, पहले नंबर पे चाइना है, देन इंडिया है और थर्ड पे अमेरिका। तो नेक्स्ट पे आते हैं, भारत का पहला green hydro electrolyser giga factory. देखिए अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि वो यूनिट कहाँ लगी है, बेंगलुरु में। तो अच्छा ये लॉन्च किसने की है? तो ओ ई एम इंटरनेशनल द्वारा, तो उसी से जुड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट आई थिंक नहीं है, ये नहीं पूछा जाएगा, बस वो डायरेक्ट पूछ सकता है कि कहाँ पे स्थापित किया है, तो बेंगलोर में। नेक्स्ट है कि centre for science and environment C S E द्वारा जारी पारदर्शिता इंडेक्स में किस राज्य के प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को पहला स्थान मिला? और किस राज्य के प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को पहला स्थान मिला? तो उड़ीसा के। नेक्स्ट पॉइंट है कि हमारा राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने एक राज्यसभा का महासचिव, तो सीधा पूछ सकता है कि राज्यसभा का महासचिव हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो doctor P P K Ramacharyulu, doctor P P K Ramacharyulu Rajya Sabha के महासचिव नियुक्त किए गए। एक केरल और कर्नाटक के विशेष क्षेत्रों के लोगों ने क्या किया है कि संविधान के आठवीं सूची में अनुसूची में शामिल कराने के लिए एक भाषा की मांग की है कि ये भाषा वहाँ पे शामिल की जाए। अभी जो है और ये भाषा जो है वो तुलु है, केरल और कर्नाटक के कुछ क्षेत्रों में बोली जाती है तुलु, तो इसको उन, उनकी मांग है कि इसे आठवीं अनुसूची में शामिल किया जाए। नेक्स्ट है कि पहला क्रिप्टोगैमिक उद्यान, देखिए वो 50 विभिन्न प्रजातियों के साथ भारत का, तो ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें, अगर ठीक से देखें तो बस इतना ही पूछा जाएगा कि पहला क्रिप्टोगैमिक उद्यान का उद्घाटन कहाँ किया गया, तो ये हल्द्वानी देहरादून, हल्द्वा देहरादून एक है, देहरादून उत्तराखंड में किया गया है। क्रिप्टोगैमिक उद्यान का मतलब है कि इनमें जो होते हैं वो पुष्प, अपुष्पी जो होते हैं पौधे, पुष्प नहीं आते वो वाले होते हैं, जैसे शैवाल है, लाइकेन है, इस टाइप से फर्न है, उन उनका एक उद्यान होगा, पार्क होगा। नेक्स्ट पे आते हैं कि भारत के किस राज्य में पहली बार जीका वायरस रोग, तो ये बड़ा चर्चा में रहा था, जीका वायरस रोग कहाँ पे फैला था? केरल में।
नेक्स्ट पॉइंट है कि जो हमारे सड़क परिवहन और राज्य मंत्री की नितिन गडकरी जी ने भारत के पहले निजी क्षेत्र के तरलीकृत प्राकृतिक प्राकृतिक गैस लिक्विड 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 जो नेचुरल गैस होती है एलएनजी, उसको सुविधा संयंत्र उद्घाटन कहाँ किया है? तो नागपुर में। एलएनजी सुविधा संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? नागपुर में। एक अभियान है मातृ कवचम, ये है कि सभी गर्भवती महिलाएं जो हैं उनका कोविड टीकाकरण हो जाए, तो ये किस सरकार का है? मातृ कवचम अभियान केरल का। आईआईटी हैदराबाद ने हाल ही में किस नाम से भारत का पहला रैपिड इलेक्ट्रॉनिक और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कोविड नाइन्टीन परीक्षण किट, एक किट विकसित की है इन्होंने, आ, तो वो उसका नाम क्या है? उसका नाम है कोवी होम। ठीक है, नेक्स्ट है पॉड टैक्सी सेवा। दो, एक हवाई अड्डा और फिल्म सिटी के बीच पहली पॉड टैक्सी सेवा तैयार की गई है, तो नोएडा उत्तर प्रदेश में, क्योंकि यहीं पे जो है फिल्म सिटी बननी है, तो यहाँ पे शुरू की गई है पहली पॉड टैक्सी सेवा ऊपर ऊपर जाने का। नेक्स्ट है हाल ही में भारत का फिफ्टी फर्स्ट जो है इक्यानवा और तमिलनाडु का पांचवा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है, तो वो कौन सा है? श्री विल्लीपुथुर मेगामलाई मेगामलाई टाइगर रिजर्व। तो ये 51 है और हम लोगों ने अभी पीछे डिस्कस किया था कि फिफ्टी थर्ड वाला कौन सा था, तो फिफ्टी थर्ड आप याद करिए कि गुरु घासीदास जो रिजर्व था गुरु घासीदास, वो कौन सा था? फिफ्टी थर्ड वाला। और एक जो इम्पोर्टेंट है कि फिफ्टी अगर फर्स्ट श्री विल्लीपुथुर मेगामलाई तमिलनाडु का हो गया, तो फिफ्टी सेकंड कौन सा है? तो रामगढ़ विषधारी राजस्थान का फिफ्टी सेकंड हो गया। और फिफ्टी थर्ड जो बनेगा संयुक्त क्षेत्र जो होना था गुरु घासीदास और तमोर पिंगला एक वन्यजीव अभ्यारण्य था, उसके क्षेत्र को मिला के बनाया जाना था, तो वो तीनों इंपॉर्टेंट हैं। तो हाल ही में कोई भी पूछ सकते हैं क्योंकि तीनों हाल ही में मतलब इनको टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा पॉइंट है, पुलित्जर पुरस्कार विजेता भारतीय फोटो पत्रकार थे, ये अफगानिस्तान में इनको निधन हो गया था, दानिश सिद्दीकी, चर्चा भी रही थी इनकी, तो ये दानिश सिद्दीकी हैं और पुलित्जर पुरस्कार इनका मिला था, तो अफगानिस्तान में निधन हो गया था इनका। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र सरकार ने Rajiv Gandhi science innovation city, Rajiv Gandhi science innovation city कहाँ स्थापित की गई है? तो पिंपरी चिंचवाड़ पुणे, तो पुणे में स्थापित की गई है Rajiv Gandhi science innovation city. Next point है कि किसने सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम इंजीनियर्स इंडियन इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है? तो वर्तिका शुक्ला। क्या वर्तिका शुक्ला क्या बनी है? सार्वजनिक क्षेत्र का एक उद्यम है इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक।
अगला क्वेश्चन है, प्लास्टिक पैक्ट प्लेटफॉर्म लॉन्च करने वाला एशिया का पहला देश है भारत। तो प्लास्टिक पैक्ट प्लेटफॉर्म लॉन्च करने वाला एशिया का पहला देश बना है भारत। भारत का पहला डुगोंग समुद्री गाय संरक्षण रिजर्व कहाँ? तो ये पुराना क्वेश्चन भी है, चर्चा में भी रहा है, तमिलनाडु के, तमिलनाडु में पाक खाड़ी के उत्तरी भाग में। तो तमिलनाडु में जो नज़दीक से पाक खाड़ी है, पाक में, वहाँ पे है भारत का पहला डुगोंग समुद्री गाय, उसको बोला जाता है डुगोंग संरक्षण रिजर्व। अगले पे आते हैं हम लोग। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह का केंद्रीय विषय क्या था? एक से सात सितंबर तक मनाया गया राष्ट्रीय पोषण सप्ताह। इसका जो केंद्रीय विषय था feeding smart right from start, मतलब शुरू से ही आप क्या करिए, स्मार्ट तरीके से फीडिंग करिए, राष्ट्रीय पोषण सप्ताह। ये नेक्स्ट है कि सबसे अधिक कैमरे लगाने के साथ भारत में कौन सा शहर दुनिया में शीर्ष स्थान पर है? भारत का एक शहर है जो प्रति वर्ग मील देखा जाए तो सबसे अधिक कैमरे लगे हैं तो वो नई दिल्ली है, और ब्रिटेन जो है दूसरे स्थान पे, वहाँ इनसे कम लगे, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं कि आंध्र सरकार ने सितंबर 2021 में एसबीआई के किस पूर्व अध्यक्ष को अपना नया, आंध्र प्रदेश सरकार इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि आंध्र प्रदेश सरकार की बात हो रही है, नया आर्थिक सलाहकार नियुक्त किया है तो रजनीश कुमार को। आ, ये ठीक है क्वेश्चन पॉइंट ठीक है कि आ, भारत का पहला हरित औद्योगिक शहर आ, कौन सा बना है? हरित इंडस्ट्रियल सिटी है, मतलब ग्रीन इंडस्ट्रियल सिटी, तो कांडला गुजरात। देश का कौन सा शहर गुणवत्तापूर्ण पेयजल उपलब्ध कराने वाले देश का पहला शहर होना? देखिए अभी हम लोगों ने पीछे पॉइंट डिस्कस किया था कि गोवा जो था वो मुफ्त जल उपलब्ध कराने वाला, और यहाँ पे शहर है जो गुणवत्ता वो गुणवत्तापूर्ण पेयजल उपलब्ध करा रहे हैं, तो वो है पुरी उड़ीसा शहर की बात हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट है, इम्पोर्टेंट है, आ, ये पॉइंट है कि आ, हाल ही में जो है यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति ने भारत के किस स्थल को देश का थर्टी नाइन्थ उनतालीसवां विश्व धरोहर स्थल घोषित किया है? रुद्रेश्वर रुद्रेश्वर मंदिर वारंगल तेलंगाना, तो इसे मतलब घोषित किया गया है। और ये एक नेक्स्ट भी इसमें आएगा कि अगर ये थर्टी नाइन्थ है तो नेक्स्ट वाला आएगा फोर्टीन्थ धौलावीरा, जो सिंधु घाटी सड़क जो सभ्यता है उससे जुड़ता है, एक पांचवा बड़ा एक शहर था उसका। तो ये दो पूछे जा सकते हैं, और आगे भी छः जो हैं वो अस्थायी रूप से उसमें सूची में गए हैं, तो अभी तो फिलहाल यही दोनों इंपॉर्टेंट है, थर्टी नाइन्थ और फोर्टी। थर्टी नाइन्थ में कौन सा? रुद्रेश्वर मंदिर वारंगल जो तेलंगाना में है, और फोर्टीन्थ धौलावीरा। देश का पहला अनाज एटीएम, मतलब अनाज एटीएम, अनाज निकलेगा एटीएम से, तो वो कहाँ पे? गुरुग्राम हरियाणा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन पॉइंट है कि हमारा कि भारत और नेपाल के बीच किन दो स्थानों के मध्य रेलगाड़ी का परिचालन शुरू हुआ? जयनगर बिहार में पड़ता है और कुर्था नेपाल में पड़ता है। तो ये I think जुलाई का हो गया, थोड़ा ज़्यादा पीछे जा रहे हैं हम लोग। तो अब सिंगल जल्दी जल्दी थोड़ा कवर करेंगे, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो अब आ सकता है तो उसी को ज़्यादा फोकस करके डिस्कस किया जाए। नेक्स्ट है हमारा कि ऊर्जा मंत्रालय ने किस स्थान पर भारत के सबसे बड़े सोलर पार्क की स्थापना को मंजूरी दी है? ये क्वेश्चन तो बन ही सकता है अभी भी। तो खवाड़ा कच्छ कच्छ जो है गुजरात में, वहाँ पे ये सबसे बड़ा भारत का जो है वो सोलर पार्क स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में खादी प्राकृतिक पेंट जो है ब्रांड एम्बेसडर किस केंद्रीय मंत्री को बनाया गया? तो नितिन गडकरी को। साइबर सुरक्षा सूचकांक में भारत को कौन सी रैंकिंग प्रदान की गई है? तो साइबर सुरक्षा सूचकांक में भारत का जो स्थान है वो दसवां है। एक हाल ही में नया मंत्रालय गठित हुआ है, सहकारिता मंत्रालय, कोऑपरेटिव मिनिस्ट्री है ये। ये इंपॉर्टेंट है, ये अभी भी पूछा जा सकता है। हाल ही में भारतीय रेलवे का पहला फ्रेश वाटर एक्वेरियम टनल जो है वो शुरुआत कहाँ पे हुई है, किस रेलवे स्टेशन पे? बेंगलुरु रेलवे स्टेशन, पहला फ्रेश वाटर एक्वेरियम टनल। ये मूवेबल भी है, इधर उधर भी जा सकता है, तो बेंगलुरु रेलवे स्टेशन पे। हाल ही में यूनेस्को द्वारा हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप परियोजना, एक यूनेस्को की योजना है हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप परियोजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश के किन शहरों का चयन किया गया है? तो ओरछा और ग्वालियर, ओरछा और ग्वालियर का चयन किया गया। यह है कि प्रतिष्ठित जो नेचर इंडेक्स है उस द्वारा मटेरियल साइंस में प्रगति के लिए भारत के किस संस्थान को दुनिया भर के 50 संस्थानों में स्थान मिला है? तो Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research जो है उसको स्थान मिला है। वह राज्य जहां भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक अपुष्पीपादक गार्डन का उद्घाटन, तो अभी हम लोगों ने देखा था कि ये चक्राता देहरादून जो उत्तराखंड में है, तो क्रिप्टोगैमिक गार्डन कहाँ? देहरादून उत्तराखंड, चक्राता देहरादून। नेक्स्ट है कि भारत सरकार द्वारा हाल ही में एक गठित जो राष्ट्रीय होम्योपैथिक आयोग है उसका पहला चेयरमैन कौन बना है? तो अनिल खुराना, अनिल खुराना जी हैं, उनको होम्योपैथिक आयोग का पहला चेयरमैन नियुक्त किया गया। नेक्स्ट पे है कि ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021 में भारत को रैंक कौन सी मिली है? तो बीसवीं रैंक है, बीसवीं रैंक है ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स में। नेक्स्ट है कि स्मार्ट हेल्थ कार्ड योजना शुरू करने वाला देश का पहला राज्य, स्मार्ट हेल्थ कार्ड योजना शुरू करने वाला देश का पहला राज्य जो है वो उड़ीसा, यह अभी भी इम्पोर्टेंट है।
आईआईटी मद्रास द्वारा भारत के पहले स्वदेशी मोटर चालित व्हीलचेयर, मतलब जो व्हीलचेयर होगी वो मोटर से चलेगी, उसका नाम क्या है? न्यू बोल्ट। और किसने बनाया इसको? आईआईटी मद्रास ने। भारत के सबसे ऊंचे हर्बल पार्क, हर्बल पार्क है वो कहाँ उद्घाटन हुआ है? माना गांव चमोली, उत्तराखंड। ठीक है, तो हर्बल पार्क का उद्घाटन कहाँ हुआ है? माना गांव चमोली। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने हाल ही में किस राज्य के एक राज्य का उनका एक मतलब हवाई अड्डा था, हिसार हवाई अड्डा, तो उसका नाम आप क्या कर दिया है? तो महाराजा अग्रसेन हवाई अड्डा है। तो अब हिसार हवाई अड्डे को क्या बोला जाएगा? महाराजा अग्रसेन हवाई अड्डा। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में भारत के किस शहर में जापानी शैली के जेन गार्डन, ये जेन गार्डन जो है जापानी शैली से बना है, और यहाँ कहाँ शुभारंभ हुआ इसका? अहमदाबाद में। हाल ही में हैदराबाद स्थित ग्रेने रोबोटिक्स द्वारा विकसित भारत के पहले स्वदेशी ड्रोन का नाम क्या रखा गया है? तो भारत का जो पहला स्वदेशी ड्रोन है उसका नाम क्या रखा गया है? इंद्रजाल। एक भारतीय सेना ने कश्मीर स्थित अपनी एक फायरिंग रेंज है वो तो किस बॉलीवुड अभिनेत्री के नाम पर रखा है? तो एक फायरिंग रेंज का नाम रखा है विद्या बालन के नाम पे। अमेजन इंक द्वारा हाल ही में भारत में अपना पहला डिजिटल केंद्र कहाँ पर लॉन्च किया गया है? तो अमेजन इंक द्वारा भारत में अभी जो अपना पहला डिजिटल केंद्र लॉन्च किया गया है सूरत में। ओके, नेक्स्ट है कि देश का वह पहला राजमार्ग जो अगस्त 2021 में देश का पहला electronic vehicle friendly electric vehicle जो है फ्रेंडली हाईवे बन गया है, तो दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे। आप दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे पे जाएंगे, अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल है तो दिक्कत नहीं है। देश के पहले स्मॉग टावर, देश का पहला स्मॉग टावर कहाँ उद्घाटन हुआ है? तो ये बाबा खड़क सिंह मार्ग पड़ता है, कनॉट प्लेस, दिल्ली। तो सीपी पे जो है बाबा खड़क सिंह मार्ग पे देश के पहले स्मॉग टावर का उद्घाटन किया गया है। डिस्क फाइव, कई बार ऐसे टर्म दे देता है कि डिस्क फाइव क्या है, तो DISC five defence Indian startup challenge पहल की शुरुआत किस मंत्रालय द्वारा की गई है? रक्षा मंत्रालय। तो पहल किसने शुरू की है? रक्षा मंत्रालय ने। डिस्क 5.0 का संबंध किससे है? तो डिफेंस इंडियन स्टार्टअप एक चैलेंज है, स्टार्टअप चैलेंज है डिफेंस सेक्टर में कि आप क्या बना सकते हो, तो डिस्क 5.0 से संबंधित है। नेक्स्ट है कि जापान के सहयोग से निर्मित international cooperation and convention centre Rudraksh, ये देखिए अभी भी इम्पोर्टेंट है, कभी भी आ सकता है ये। तो यहाँ पे रुद्राक्ष जो है वो पूछा जा सकता है कि रुद्राक्ष क्या है, या आ, ये पूछा जा सकता है कि नरेंद्र मोदी जी ने जापान के सहयोग से निर्मित इंटरनेशनल, ऐसे ही पूछा जा सकता है कि international cooperation and convocation convention, international cooperation and convention centre Rudraksh का उद्घाटन कहाँ पे किया है? तो रुद्राक्ष रुद्राक्ष कहाँ पे उद्घाटन किया गया है? वाराणसी में। अगले पॉइंट की ओर बढ़ रहे हैं हम लोग। एक केरल का कोल्लम जिले का एक गांव है जहाँ पे पहले केरल के पहले बुक विलेज, केरल का पहला बुक विलेज कहाँ पे मतलब आ, का सम्मान दिया गया है? तो पेरुमकुलम, केरल के कोल्लम जिले का वह गांव जिसे हाल ही में केरल के पहले बुक विलेज का सम्मान दिया गया है, पेरुमकुलम, पूछा जा सकता है ये। नेक्स्ट है कि चेन्नई में किस स्वदेशी निर्मित तट रक्षक जहाज को राष्ट्र को समर्पित किया गया है? तो एक तो स्वदेश निर्मित है और तट पर रक्षा करने वाला जहाज है I N S I C G S Vigraha, I C G S Vigraha. Next question, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि नीरज चोपड़ा जी के ऊपर है ये कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस खेल संस्थान का नाम परिवर्तित करके ओलंपियन जो स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा हैं के नाम पर नीरज चोपड़ा स्टेडियम कर दिया है? तो आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट पुणे में था, तो आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट पुणे को अब जाना जाएगा नीरज चोपड़ा स्टेडियम के नाम से। हाल ही में भारत के पहले जैव विविधता उद्यान भारत वाटिका का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो उत्तराखंड में। तो भारत के फर्स्ट जो बायो डाइवर्सिटी जो पार्क है वो कहाँ, भारत वाटिका उसका नाम है, वो कहाँ पर उद्घाटन उद्घाटन हुआ है उसका? उत्तराखंड में। नेक्स्ट है जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल, तो एक क्वेश्चन यही हो गया कि जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? मनोज सिन्हा, ठीक है। आ, महिला उद्यमियों को प्रोत्साहित करने के लिए हाल ही में किस कार्यक्रम को लॉन्च किया है? तो हौसला इंस्पायरिंग हर ग्रोथ। तो हौसला इंस्पायरिंग हर ग्रोथ कार्यक्रम कहाँ से जुड़ा है? तो जम्मू कश्मीर से जुड़ा है। क्या उद्देश्य है? महिला उद्यमियों को प्रोत्साहित करने से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट है कि अभी हाल ही में उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो पुष्कर सिंह धामी बने। पहले कौन थे? Tirath Singh Rawat. Smart city mission के तहत जो स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 दिया गया उसमें किस राज्य को शीर्ष स्थान मिला है? तो यूपी को मिला है। ये अभी भी आ सकता है, यूपी का अगर पेपर होगा तो ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 में किस राज्य को शीर्ष स्थान मिला है? उत्तर प्रदेश को। हाल ही में हैदराबाद स्थित ग्रेने रो, रोबोटिक्स, ये पॉइंट हम लोगों ने अभी जस्ट डिस्कस किया है कि जो ग्रेने रोबोटिक्स है द्वारा भारत के पहले स्वदेशी ड्रोन रक्षा गुंबद को विकसित किया है इंद्रजाल। तो भारत का जो पहले स्वदेशी रक्षा, पहला स्वदेशी रक्षा ड्रोन रक्षा गुंबद है तो वो उसका नाम क्या है? इंद्रजाल है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च की गई कौन सी योजना 1 जुलाई 2021 को सफलतापूर्वक छः वर्ष पूरे किए? तो डिजिटल इंडिया अभियान 1 जुलाई 2015 को लॉन्च किया गया था और अब 1 जुलाई 2021 को उसके छः वर्ष पूरे हो गए थे। नेक्स्ट है कि आ, कल्पना चावला, सुनीता विलियम्स के बाद भारतीय मूल की वह महिला अंतरिक्ष यात्री जिन्हें रिचर्ड ब्रैंसन की कंपनी, एक स्पेस कंपनी है वर्जिन गैलेक्टिक के अंतरिक्ष यान वर्जिन ऑर्बिट में बैठकर 11 जुलाई को अंतरिक्ष की यात्रा की। तो सिरसा सिरिसा जो बांदला थी वो तीसरी महिला थी भारतीय मूल की जिन्होंने स्पेस जो वर्जिन ऑर्बिट में बैठ के अंतरिक्ष की यात्रा की। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर वर्चुअल माध्यम से जापानी शैली के जेन गार्डन, अभी हम लोगों ने जेन गार्डन देखा था, अब उसी में है कि जेन गार्डन और काइजन अकादमी जो है उसका उद्घाटन कहाँ किया गया? अहमदाबाद में। नेक्स्ट है कि डीआरडीओ द्वारा दोहरी मार करने वाली परमाणु मिसाइल का 2021 को चांदीपुर के अब्दुल कलाम द्वीप से सफल परीक्षण किया गया, अग्नि प्राइम। तो ये दोहरी मार करती है, परमाणु मिसाइल है, और कहाँ से? चांदीपुर के अब्दुल कलाम द्वीप से इसका सफल परीक्षण किया गया। रेबीज से मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य, अब रेबीज नहीं है वहाँ पे, मुक्त हो गया वो, तो गोवा है। एनएफसी नियर फील्ड कम्युनिकेशन आधारित इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक जो पहचान एक पत्र है का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य। एनएफसी आप समझते होंगे, जैसे फास्ट टैग वगैरह लगे होते हैं तो वो पास में जाने से उसमें ट्रांसफ़र होता है डेटा। तो एनएफसी आधारित इलेक्ट्रॉनिक पहचान पत्र ईआईडी का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य बना पंजाब। भारतीय दवा कंपनी जाइडस कैडिला द्वारा निर्मित दुनिया की पहली डीएनए वैक्सीन जिसके आपातकालीन प्रयोग को मंजूरी डीजीसीआई द्वारा दी गई थी, जायको डी। ये क्वेश्चन आया हुआ है जस्ट अभी किसी एग्जाम में कि जो डीएनए वैक्सीन है, भारत दुनिया की पहली डीएनए वैक्सीन, उसका नाम क्या है? तो जायको डी। नेक्स्ट है कि वह राज्य सरकार जिसने हाल ही में क्या था कि संस्कृत शास्त्रों और वेदों के ज्ञान को पुनर्जीवित करने के लिए वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड, वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड के गठन की घोषणा की। तो वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड के गठन की घोषणा की राजस्थान सरकार ने। भारत की पहली निरंतर सकारात्मक वायुमार्ग दबाव स्थानापसीन स्थानापन्न जो जी, मशीन है जीवन वायु, किस संस्थान द्वारा विकसित की गई है? तो आईआईटी रोपड़ ने जीवन वायु, जो कि क्या है, भारत की पहली निरंतर सकारात्मक वायुमार्ग दबाव स्थानापन्न मशीन है, तो इसे विकसित किया है। नेक्स्ट है कि चैरिटी एंड फाउंडेशन द्वारा जून 2021 में एक इंडेक्स आया था, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स, कि कौन ज़्यादा दान वगैरह देता है, काइंड हार्टेड पीपल पाए जाते हैं। तो इसमें था कि भारत की रैंकिंग कौन सी आई थी, तो फोर्टीन्थ रैंक है हमारी, फोर्टीन्थ, वन फोर, और इसमें फर्स्ट में था इंडोनेशिया। तो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में भारत का स्थान कौन सा है, फोर्टीन्थ। वह राज्य सरकार जिसने नोबेल पुरस्कार विजेता एस्थर डुफ्लो, एस्टर दुफ्ले याद होगा आपको, नोबेल पुरस्कार पाया था इन्होंने अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, और आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन को पाँच सदस्यीय राज्य आर्थिक सलाहकार परिषद में नामित किया, तो ये तमिलनाडु सरकार ने ऐसा किया है। नेक्स्ट आते हैं कि दुनिया का पहला, दुनिया की बात हो रही है यहाँ पे, दुनिया का पहला आनुवंशिक रूप से संशोधित जो जेनेटिक मॉडिफाइड रबड़ का पौधा है वो कहाँ पर रोपा गया, तो गुवाहाटी असम में। भारतीय वायुसेना में फाइटर पायलट के रूप में शामिल होने वाली जम्मू कश्मीर की पहली महिला, तो फ्लाइंग ऑफिसर मावया सूदन। तो भारतीय वायुसेना में फाइटर पायलट कौन बनी, वो थी मावया सूदन। लेकिन वायुसेना में एक फाइटर फ्लाइट इंजीनियरिंग टेस्ट वाली टेस्ट से जुड़ी हुई थी, तो फ्लाइट टेस्ट से जुड़ी हुई हैं वो ओलेटी करके हैं, ओलेटी उनका नाम शायद और कुछ होगा, आगे शायद पॉइंट आएगा भी तो उसको डिस्कस कर लेंगे। तो ये है भारतीय वायुसेना में फाइटर पायलट और वो जो होंगे flight engineer test I think. तो नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2021 का केंद्रीय विषय क्या था, तो वेलनेस, योगा फॉर वेलनेस था इसका, स्वास्थ्य के लिए योग, और ये सातवां था। और इसमें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जब 2021 मनाया गया तो एक ऐप भी लॉन्च हुआ था, नमस्ते योग। विश्व बैंक ने आंध्र प्रदेश की किस योजना के कार्यान्वयन के लिए हाल ही में 1860 करोड़ रुपए मंजूर किए? साल्ट कार्यक्रम था इनका, सपोर्टिंग आंध्रा लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन जो था उसके लिए वर्ल्ड बैंक ने सपोर्ट किया या पैसे मंजूर किए। एक राष्ट्रव्यापी जागरूकता अभियान चलाया गया था कि दूर दराज के जो क्षेत्र हैं, ग्रामीण और दूर दराज, तो कोरोना टीकाकरण को लेकर जागरूकता हो, जान है तो जहान है, ये अल्पसंख्यकों के मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी जी ने इसको लॉन्च किया था, शुरुआत की थी। नेक्स्ट है कि माई लैब बायोटेक्नोलॉजी एक कंपनी है, माई लैब ने आ, किसको ब्रांड एम्बेसडर बनाया था, तो अक्षय कुमार को बनाया था। अगले पॉइंट पे आते हैं हम लोग। हाल ही में किस राज्य में भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय समुद्री मध्यस्थता केंद्र को स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? तो सिंपल एक प्रश्न बन सकता है कि भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय समुद्री मध्यस्थता केंद्र को स्थापित करने का निर्णय लिया गया है किस राज्य में? गुजरात में।
ये नेक्स्ट पॉइंट जो है वो हमारा पढ़ा हुआ है कि तेलंगाना सरकार, तो तेलंगाना में क्या था, मेडिसिन फ्रॉम द स्काई परियोजना का नेतृत्व करने के लिए किसके साथ भागीदारी का समझौता किया है, तो फ्लिपकार्ट के साथ किया है। तो अगर क्वेश्चन ये आता है कि मेडिसिन फ्रॉम द स्काई परियोजना का संबंध है तेलंगाना से, और तेलंगाना सरकार ने किसके साथ इसके लिए समझौता किया, फ्लिपकार्ट के साथ। हाल ही में तटरक्षक बल द्वारा किस राज्य में ओलिव रिडले कछुओं की सुरक्षा के लिए ऑपरेशन ओलिविया शुरू किया गया? ओडिशा में। ओडिशा में ऑपरेशन ओलिविया शुरू किया गया। दक्षिण एशिया की सबसे बड़ी हॉस्पिटलिटी कंपनी है इंडियन होटल्स कंपनी। तो इसने एक रिपोर्ट जारी की और उसके अनुसार दुनिया का सबसे मजबूत जो होटल है उसको होटल ब्रांड का दर्जा दिया है ताज होटल को। ये थोड़ा सा कंटेंट जो है ये जून, जुलाई जून के आसपास का है। नेक्स्ट जो है हमारा कोविड नाइन्टीन महामारी पर लोगों को जागरूक करने के लिए किस राज्य ने हाल ही में युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान, तो क्वेश्चन बनता है कि युवा शक्ति कोरोना मुक्त अभियान किस राज्य सरकार का है? मध्य प्रदेश सरकार का है। अब नेक्स्ट है कि सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के लिए आयुष मंत्रालय द्वारा कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया, तो अभी हम लोगों ने आ, इसको बोला, पॉइंट को डिस्कस किया था, नमस्ते योग। नेक्स्ट है कि भारत में पहली बार आधिकारिक तौर पर मेडिकल ड्रोन डिलीवरी का ट्रायल कहाँ पे किया गया? तो medicine from the sky Telangana से जुड़ा था, लेकिन मेडिकल ड्रोन डिलीवरी ट्रायल जो किया गया वो बेंगलुरु में किया गया। कहाँ पे? बेंगलुरु में। एक प्रकार से ये है beyond visual line of sight, drone है, मेडिकल ड्रोन है, तो वो beyond visual line of sight ही रहेगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। एक जागरूकता, जैसे टीकाकरण की जो जागरूकता है या कोविड की जागरूकता है, उसको बढ़ाने के लिए एक सड़क को ही कोवी सेफ, कोवी सेफ घोषित कर दिया था कौन सी सरकार ने? मध्य प्रदेश। ये पॉइंट अब उतने रिलेवेंट नहीं है, बस इन्हें एक बार आप सुनते जाएंगे तो एग्जाम्स में अगर बाय द वे इस तरीके से क्वेश्चन कोई आता है तो वो टैकल हो जाएगा। आ, बाकी ये ऐसे क्वेश्चन नहीं है कि इनको मतलब बहुत ज़्यादा इन पर टाइम दिया जाए। नेक्स्ट है, आ, राज्य में digital real time flood reporting और सूचना प्रबंधन प्रणाली, प्रणाली फ्रेम शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य। आ, तो कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ पे digital real time flood reporting और सूचना प्रबंधन प्रणाली की शुरुआत की गई है? तो वो असम है, याद रखना चाहिए, ये क्वेश्चन अच्छा है। नेक्स्ट पे आते हैं, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग एन सी पी सी आर ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन से प्रभावित बच्चों के संबंधित समस्या के समाधान हेतु किस नाम से एक ऑनलाइन ट्रैकिंग पोर्टल को लॉन्च किया है? तो ये Bal Swaraj Covid care link, Bal Swaraj Covid care link किसने? एनसीपीसीआर ने। किस लिए? कोविड नाइन्टीन से प्रभावित बच्चों से संबंधित समाधान के समस्या का समाधान हेतु। सीएसआईआर और राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला पुणे ने हाल ही में प्राकृतिक तेलों का उपयोग करके पानी को कीटाणु रहित बनाने के लिए किस नई तकनीक की खोज की है? स्वास्तिक। तो क्वेश्चन कई बार ऐसे बनाएगा कि स्वास्तिक क्या है, अब उसमें धार्मिक कोई पॉइंट डाल देगा ऐसे करके, तो उसमें फंसने के चांस ज़्यादा है। जबकि एक्चुअल में ये क्या है कि प्राकृतिक तेलों का उपयोग करके पानी को कीटाणु रहित बनाने के लिए नई तकनीक है। तो ये अच्छा पॉइंट है, याद रखने वाला है। जून 2021 में किस राज्य सरकार ने ज्ञान कार्यकर्ताओं का समर्थन करके राज्य में नौकरी की संभावनाओं को बढ़ावा देने के लिए नॉलेज इकोनॉमी मिशन, तो एक सीधा पॉइंट बनता है कि नॉलेज इकोनॉमी मिशन की शुरुआत किस राज्य ने की है? नॉलेज इकोनॉमी मिशन की शुरुआत की है केरल ने। क्योंकि राज्य स्पेसिफिक जब जाता है तो उसके उद्देश्य पे नहीं जाता है, बाकी बल्कि सीधे तौर पे वो मिशन पूछता है कि ये किस राज्य से संबंधित है। तो नॉलेज इकोनॉमी मिशन की शुरुआत किसने की है? केरल ने। असम सरकार ने जून 2021 में राज्य के कोकराझार जिले में स्थित किस रिजर्व फॉरेस्ट को राज्य का छठा किस राज्य को मतलब असम सरकार ने जून 2021 में राज्य के कोकराझार जिले में स्थित किस रिजर्व फॉरेस्ट को राज्य का छठा राष्ट्रीय उद्यान नामित किया गया? तो रायमोना रिजर्व को। I think अब असम सरकार में असम जो राज्य है वहाँ पे सात राष्ट्रीय उद्यान हो चुके हैं। तो रायमोना के बाद दिहांग पटकाई भी बना था सातवां, और बाकी वहाँ पे आपको याद होंगे कि मानस है, काजीरंगा है, सेफ्रो डिगोवा है, सेफ्रो डिफोवा, और एक नोरंग करके है, और भी एक एक दो और हैं, तो ये हो जाएंगे वहाँ पे। नेक्स्ट पे आते हैं कि अब आ, ये क्वेश्चन काफ़ी पुराना हो चुका है। नेट एनर्जी न्यूट्रल स्टेटस प्राप्त करने वाला भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बना है। तो ये कैंपागोड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बेंगलुरु का था। तो अपने सतत विकास लक्ष्यों के हिस्से के रूप में वित्तीय वर्ष 2020-21 में नेट एनर्जी न्यूट्रल स्टेटस प्राप्त करने वाला भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो बना है, हवाई अड्डा बना है कैंपागोड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बेंगलुरु। भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने जो एशिया के सबसे लंबे और दुनिया के पांचवें सबसे लंबे हाई स्पीड ट्रैक का उद्घाटन किया कि वहाँ पे आप बहुत तेज़ी से आप चला सकते हो कुछ भी। तो ये कहाँ पे? इंदौर में। और ये क्वेश्चन हाल ही में किसी एग्जाम्स में आया, एग्जाम में अभी आया है रिसेंटली, उसने पूछा था कि ये कहाँ पे हाई स्पीड ट्रैक का उद्घाटन किया गया, तो इंदौर, याद रखने वाला पॉइंट है ये, रिपीट आ सकता है।
हाल ही में विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ ने भारत के स्थायी मिशन में काउंसलर के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो आशीष चांदोरकर। तो डब्ल्यूटीओ में भारत के स्थायी मिशन में काउंसलर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आशीष चांदोरकर। ये Times Higher Education Asia, Times Higher Education Asia University ranking 2021 में 100 जो विश्वविद्यालय हैं तो उनमें तीन भारतीय संस्थान शामिल हुए हैं। आईएससी जो बेंगलोर है और आईआईटी रोपड़ है, आईआईटी इंदौर है। नेक्स्ट पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ऐसे पॉइंट कई बार रिपीट कर देता है कुछ समय के बाद। ये है कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग की एक रिपोर्ट के अनुसार आयुष्मान भारत कार्यक्रम के तहत स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्रों की स्थापना के संदर्भ में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? कर्नाटका। तो आयुष्मान भारत कार्यक्रम के तहत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र जो बनने चाहिए थे उनमें काफ़ी ज़्यादा मतलब स्थापना की है, तो वो कर्नाटक है। नेक्स्ट है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया ने हाल ही में अस्पतालों और वन्यजीव संरक्षण क्षेत्र में फ्रंट लाइन कार्यकर्ताओं के प्रयासों की सराहना करने के उद्देश्य से किसे फॉरेस्ट फ्रंट लाइन हीरोज के एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? तो ये हैं अपोलो हॉस्पिटल की निदेशक हैं उपासना कामिनी, तो उनको फॉरेस्ट फ्रंट लाइन हीरोज के एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया। नीति आयोग द्वारा एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 जारी किया गया और उसमें कौन से स्थान शीर्ष पर है? केरल। ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है आ, कि एसडीजी जो इंडिया इंडेक्स 2020-21 है उसमें किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? केरल। हाल ही में भारत का कौन सा राज्य मगरमच्छों की तीन प्रजातियों वाला देश का पहला राज्य बना? तो वो है ओडिशा। एक बार एटलीस्ट पूरा करंट वन ईयर का कंप्लीट हो जाता है ना, तो कॉन्फिडेंस एक अच्छे लेवल पे होता है कि क्वेश्चन छूटा नहीं है, तो इसलिए इन करंट्स को हल्के में न लीजिएगा, एटलीस्ट वन टाइम देखते जाइए, क्योंकि जब रिपीट होते हैं और दो चार क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से इसे देखते जाइएगा। भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री क्लस्टर गुजरात मैरीटाइम बोर्ड ने कहाँ पर स्थापित करने का निर्णय किया है? तो भारत का जो पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री क्लस्टर, पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री क्लस्टर जो है गुजरात मैरीटाइम बोर्ड जो है, तो वो कहाँ स्थापित करेगा? Gujarat international finance tech city, GIFT city बोला जाता है इसको। तो गिफ्ट सिटी में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री क्लस्टर बनेगा, स्थापित होगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किस संस्थान ने कोल्ड चेन प्रबंधन के लिए भारत का पहला स्वदेशी तापमान डेटा लॉगर एंटी टैग विकसित किया है? तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़। तो कोल्ड चेन प्रबंधन के लिए जो भारत का पहला स्वदेशी तापमान डेटा लॉगर एंटी टैग किसने विकसित किया है? आईआईटी रोपड़ ने।
अगले पॉइंट्स की ओर बढ़ते हैं हम लोग। केंद्र सरकार की वन नेशन वन स्टैंडर्ड योजना में हाल ही में शामिल होने वाला भारत का पहला मानक निकाय बना है, तो ये है अनुसंधान डिजाइन और मानक संगठन RDSO। One nation one standard योजना में कौन शामिल हुआ? RDSO, अनुसंधान डिजाइन और मानक संगठन। हाल ही में किस राज्य ने अपनी प्रमुख सेमी हाई स्पीड रेलवे परियोजना सिल्वर लाइन, एक सिल्वर लाइन जो है परियोजना, रेलवे परियोजना मंजूरी दी है, तो वो केरल राज्य है। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो यहाँ पे एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में मध्य प्रदेश शीर्ष पर है। दुनिया का सबसे तेज जमीन पर दौड़ने वाला जानवर चीता है, जो उन्नीस सौ बावन में भारत में विलुप्त घोषित कर दिया गया था। नवंबर 2021 तक देश के किस अभ्यारण्य में पुनः बसाने की योजना है? कूनो राष्ट्रीय उद्यान। ये कूनो राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पड़ता है? मध्य प्रदेश में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हम चीते को दोबारा कहाँ, चीता को कहाँ दोबारा बसाने की योजना है? कूनो राष्ट्रीय उद्यान, मध्य प्रदेश। अगला है कि जो किस राज्य में रायगढ़ विषधारी वन्यजीव अभ्यारण्य को राज्य का चौथा टाइगर रिजर्व बनाने की मंजूरी मिली है? तो ये पॉइंट डिस्कस किया हुआ है कि कहाँ पे बनी मिली है रायगढ़ विषधारी वन्यजीव अभ्यारण्य, ये राजस्थान में चौथा टाइगर रिजर्व है राजस्थान का। वैसे देखें तो फिफ्टी सेकंड था ये, बानवा, जबकि तिरानवा फिफ्टी थर्ड वाला कहाँ पे? घासी वाला, ठीक है, और फिफ्टी वन वाला तमिलनाडु का। याद करिए सी भी बिल्ली पथूर मेघामलाई तमिलनाडु, और जो बावनवा हो गया वो तो यही हो गया रायगढ़ विस्तारी, और जो तिरपनवा हो गया वो गुरु घासीदास और तमोर पिंगला के संयुक्त क्षेत्र को मिला के बनाने की बात है। नेक्स्ट है कि जीआई टैग प्राप्त शाही लीची की पहली खेप बिहार से कहाँ गई? हवाई मार्ग से, तो ये गई है यूनाइटेड किंगडम। तो बिहार में जो लीची है वो जीआई टैग प्राप्त है और ये कहाँ भेजी गई है? United Kingdom. एक है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने अपने एक निर्णय दिया, मतलब एक जजमेंट है, उसमें क्या है कि बन्नी घास के मैदानों में चरवाहों के अधिकार को बरकरार रहने का आदेश दिया गया। ये बन्नी घास के मैदान कहाँ पर है? गुजरात में। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने दुनिया के नौ देश हैं वहाँ पे वन स्टॉप सेंटर बनाने की, स्थापित करने की घोषणा की है, क्योंकि वहाँ पे जो एन आर आईज़ हैं उनकी दिक्कतें हैं तो वहाँ पे डील किया जा सके। तो ये कौन से नौ देश हैं? Kuwait, Oman, Bahrain, UAE, Qatar, Canada, Australia, Singapore, Saudi Arabia. आगे बढ़ते हैं हम लोग। जून 2021 में असम के किस राष्ट्रीय उद्यान में दुनिया के सबसे दुर्लभ और सबसे छोटे जंगली सुअर आठ कैप्टिव बेड जो पिग्मी हॉग है, इनको कहाँ संरक्षित किया गया है? तो इसका सेंस ये है कि असम का जो एक राष्ट्रीय उद्यान है, मानस राष्ट्रीय उद्यान, वहाँ पे जो दुनिया का सबसे दुर्लभ भी है और सबसे छोटा एक जंगली सुअर है, तो वो आठ की संख्या थी उनकी और उनको पिग्मी हॉग बोला जाता है और उनको यहाँ पे छोड़ा गया था कि उनकी संख्या को बढ़ाया जा सके। नेक्स्ट है कि मध्य प्रदेश सरकार ने एक योजना मतलब शुरुआत की है उसकी कि जो व्यक्ति नागरिक जो भी पेड़ लगाएगा उसको सम्मानित किया जाएगा। तो इस योजना का नाम क्या है? अंकुर योजना। अंकुर योजना में ये है कि आप पेड़ लगाइए, सम्मानित होइए। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने कर्नाटक में एक निर्माणाधीन एक किस बांध के निर्माण के जो मानदंड होना चाहिए उनका उल्लंघन पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए एक समिति का गठन किया है। तो कर्नाटक में एक मेकेदातु मेकेदातु बांध बन रहा था, उसमें जो निर्माण हुआ तो मानदंडों का उल्लंघन हुआ, तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो है उसने कहा कि इस पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत करिए और इसके लिए एक समिति का गठन किया है। देखिए ये रिसेंटली ये जो दो भीषण तूफान है, एक ताउक्ते आया, वो कहाँ आया? अरब सागर में, और यास कहाँ आया था? बंगाल की खाड़ी में। तो कई बार पूछ सकता है कि ताउक्ते कहाँ आया, बंगाल की खाड़ी में या अरब सागर में? तो ताउक्ते अरब सागर, यास बंगाल की खाड़ी। ये देखिए जो हम लोग पीछे भी पॉइंट वो डिस्कस कर रहे थे कि भारत की पहली महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर, फ्लाइट टेस्टिंग इंजीनियर जो किसे नियुक्त किया गया है, तो आश्रिता वी ओलेटी हैं। अब माव्या सुदन जो थी वो कश्मीर से थी, ठीक है, उन्हें शामिल किया गया था। तो नेक्स्ट पे आते हैं कि हाल ही में दक्षिण महाराष्ट्र के कोल्हापुर जिले में खोजे गए जीनस आर्गरिया से संबंधित फूलों की पौधों की एक नई प्रजाति जो है उसका नाम एक भारतीय राजनेता है उनके नाम पे रखा गया। तो ये शरद पवार जी हैं, इनके नाम पे रखा गया था। अब ये पुराना क्वेश्चन है, आई थिंक इतना रिलेवेंट नहीं है, तो आप बस एक बार देख लें, समझ जाएं अगर वहाँ पे आया सब। और इसका नाम क्या रखा गया था? आर्गिरिया शरद चंद जी। हाल ही में किस शैक्षिक बोर्ड द्वारा कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ने के लिए पाँच मिलियन युवा लोगों को शामिल करने के लिए राष्ट्रव्यापी युवा योद्धा युवा योद्धा आंदोलन शुरू किया गया? तो ऐसे ही पूछा जा सकता है कि युवा योद्धा आंदोलन शुरू किया गया किसने? सीबीएसई बोर्ड में, इस बोर्ड ने, तो सीबीएसई बोर्ड का था। और क्या था कि फाइव मिलियन युवा लोग जो हैं उसमें शामिल हों कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ने के लिए। नेक्स्ट है कि गोल्डन यूएई जो है संयुक्त अरब अमीरात से मई 2021 में गोल्डन वीज़ा प्राप्त करने वाले बॉलीवुड के पहले अभिनेता, ये पहले अभिनेता थे संजय दत्त जिन्हें गोल्डन वीज़ा मिला था यूएई के लिए। कोविड के लिए भारत का पहला शहरव्यापी पर्यावरणीय निगरानी मंच हाल ही में कहाँ पर लॉन्च किया गया? शहरव्यापी और पूरे शहर में पर्यावरण निगरानी मंच लॉन्च किया गया बेंगलुरु में।
हाल ही में इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन आईबीएफ का नाम परिवर्तित कर दिया गया। अब क्या है आईबीएफ की जगह Indian broadcasting and digital foundation. तो इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन ठीक है, बट बीच में क्या लाग दिया गया एंड डिजिटल। तो Indian broadcasting and digital foundation अब नाम है। मई 2021 में भारत के किन छह स्थलों को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में, देखिए हम लोगों ने डिस्कस किया था कि थर्टी नाइन्थ जो विश्व धरोहर स्थल भारत का शामिल हुआ था तो वो तेलंगाना का था, और जो फोर्टीन था धौलावीरा था, रुद्रेश्वर मंदिर जो तेलंगाना का था। अब ये अस्थायी की बात कर रहे हैं, छह स्थल यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में आए हैं, तो ये अभी अस्थायी सूची में, ये कुछ दिनों बाद स्थायी भी हो जाएंगे, ऐसी संभावना है। तो इनके नाम देख सकते हैं, अस्थायी सूची पूछ सकते हैं अगर संभावना बनेगी कभी, तो एक बार सुन लीजिए इसको। I think Varanasi के गंगा घाट, कांचीपुरम मंदिर तमिलनाडु, हायर बेंकल मेगालिथिक साइट जो है कर्नाटक की, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश, नर्मदा घाटी के जो भेड़ा घाट और लमेता घाट मध्य प्रदेश में है ये, और महाराष्ट्र की सैन वास्तुकला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा स्मार्ट सिटी परियोजनाओं के कार्यान्वयन की प्रगति के आधार पर भारत के 36 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की जारी रैंकिंग में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? तो जो स्मार्ट सिटी परियोजना जो है उसको कार्यान्वयन किस तरीके से किया जा रहा है, उसमें जो रैंकिंग बनी उसमें हमारा झारखंड प्रथम रहा। प्रख्यात पर्यावरणविद पर्यावरणविद जिनका 21 मई 2021 को 94 वर्ष की अवस्था में कोरोना बीमारी से निधन हुआ, तो ये तो फेमस हैं सुंदरा सुंदरलाल बहुगुणा, संस्थापक किसके थे? चिपको आंदोलन के, तो इनका निधन हुआ। भारतीय नौसेना का वह पहला विध्वंसक पोत जिसे सेवा मुक्त किया गया हाल ही में, तो भारतीय नौसेना का वो पहला था विध्वंसक पोत, लेकिन आज चला गया, तो ये कौन सा है? आईएनएस राजपूत। एक उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत थे, आप कौन है? पुष्कर सिंह धामी। तो उस समय एक योजना शुरू की गई थी, अनाथ बच्चे जो माता पिता कोविड नाइन्टीन के दौरान खो चुके हैं, तो उनके लिए क्या थी मदद के लिए मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना। तो सीधे तौर पे अगर क्वेश्चन अब तो खैर नहीं बन सकता इतना ज़्यादा पीछे जाके, लेकिन अगर बनता है बाय the way तो यही बनेगा कि मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना का संबंध है तो उत्तराखंड से। वह राज्य सरकार जिसने हाल ही में राज्य में ऑक्सीजन की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए mission oxygen self reliance mission oxygen self reliance योजना की शुरुआत की महाराष्ट्र ने। भारतीय वन्य जीव संस्थान ने हाल ही में किस राज्य में बंदर जनगणना, तो इतना ही है कि बंदर जनगणना किसने आयोजित की, तो हरियाणा में। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस की इस वर्ष की थीम की क्या थी? तो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस पहले तो कब मनाया गया? ग्यारह मई को। और थीम क्या थी? एक सतत भविष्य के लिए विद्या विज्ञान और प्रौद्योगिकी, एक सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी।
वैक्सीन संकट के बीच ग्लोबल कोवैक्स गठबंधन में शामिल होने का निर्णय लेने वाला देश का पहला राज्य, यहाँ राज्य की बात हो रही है कि वैक्सीन संकट के बीच ग्लोबल कोवैक्स जो गठबंधन बना था उसमें शामिल होने वाला मतलब देश का जो पहला भारत का राज्य था वो पंजाब था। एक मई 2021 में जारी नवीकरणीय ऊर्जा देश आकर्षक सूचकांक रिन्यूएबल रिन्यूएबल जो एनर्जी कंट्री अट्रैक्टिवनेस इंडेक्स है तो उसमें भारत की रैंकिंग क्या है? थर्ड है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं हम लोग। हाल ही में किस सर, राज्य सरकार ने लैब, यहाँ पे लैब लिखा हुआ है, ये लैब है lab on wheels, lab on wheels, तो ये पढ़ाई से जुड़ा हुआ है कि लैब ऑन व्हील्स की शुरुआत की तो दिल्ली ने की थी। ये है कि यूएनओ जो महासचिव हैं एंटोनियो गुतरेस ने किस भारतीय शांति सैनिक को मई 2021 में सम्मानित किया जिसकी 2020 में ड्यूटी के दौरान मृत्यु हो गई थी, तो ये युवराज सिंह थे। युवराज सिंह शांति सैनिक थे, भारतीय शांति सैनिक, इनकी डेथ हुई थी तो इन्हें सम्मानित किया गया। फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन एफएलओ के राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बने? उज्ज्वला सिंघानिया। डीआरडीओ तथा डॉक्टर रेड्डीज लैबोरेटरीज हैदराबाद द्वारा विकसित वह कोविड नाइन्टीन चिकित्सीय दवा जिसे हाल ही में drug controller DGCI DCGI drug controller general of India द्वारा आपातकालीन उपयोग के लिए अनुमोदित किया गया। तो ये टू डी जी पूछा जा सकता है कि drug deoxy D glucose two D G जो है आपातकालीन उपयोग के लिए अनुमोदित किया गया था, तो ये किसकी दवा थी? कोविड नाइन्टीन की। सीबीएसई ने हाल ही में छात्रों और अभिभावकों के लिए किस नाम से एक मनोवैज्ञानिक परामर्श ऐप लॉन्च किया था? दोस्त फॉर लाइफ। ये नाम ऐसा है कि कभी पूछा जा सकता है कि दोस्त फॉर लाइफ क्या है, तो एक ऐप है और किसका है? सीबीएसई का। किस लिए? छात्रों और अभिभावकों के लिए था कि मनोवैज्ञानिकों ने परामर्श मिल सके। एथेनॉल उत्पादन संवर्धन नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य, ये आज भी इंपॉर्टेंट है, कभी भी ऐसे क्वेश्चन घूम फिर के आ सकते हैं। तो एथेनॉल उत्पादन संवर्धन नीति लागू करने वाले देश का पहला राज्य क्या है? कौन सा है? बिहार। बिहार का एग्जाम होने वाला है, इसलिए भी ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं क्योंकि फर्स्ट है। मई 2021 में भारत के किस केंद्र शासित राज्य ने जल जीवन मिशन के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में 100% जल कनेक्शन लक्ष्य को पूरा किया? तो ये पुडुचेरी ने किया है, लेकिन इससे पूर्व उपलब्धि और भी जो गोवा है, तेलंगाना है, अंडमान निकोबार है, इन्होंने भी ग्रामीण क्षेत्रों में 100% जल कनेक्शन के लक्ष्य को पूरा किया। और ये मिशन कौन सा है? जल जीवन मिशन। फॉर्च्यून पत्रिका द्वारा दुनिया के 50 महानतम लोगों की सूची के शीर्ष जो 10 में, उसमें एकमात्र भारतीय शामिल हुआ था। फॉर्च्यून पत्रिका की बात हो रही है और इसकी 50 महानतम लोगों की सूची में एक नाम जो आया था भारतीय का, सीरम इंस्टीट्यूट के जो सीईओ थे अदार पूनावाला, उनका।
वह राज्य जहां की पुलिस द्वारा कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए ऑक्सीजन, बेड, वेंटिलेटर और प्लाज्मा उपलब्ध कराने में मदद हेतु मिशन हौसला शुरू किया गया। तो मिशन हौसला जो है उत्तराखंड पुलिस का था। अब इसकी संभावना कम है आने की इस प्रश्न की। नेक्स्ट है कि हरियाणा में किस बीमारी को अधिसूचित बीमारी के रूप में वर्गीकृत किया गया था? तो उस टाइम चल रहा था ब्लैक फंगस, इसी को वर्गीकृत किया गया था। अप्रैल 2021 में डीआरडीओ द्वारा air to air, air to air मार करने वाली पांचवीं पीढ़ी की, पांचवीं पीढ़ी की किस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था? तो पाइथन फाइव। पाइथन फाइव किस श्रेणी की, किस पीढ़ी की मिसाइल है? पांचवीं पीढ़ी की, एयर टू एयर। भारतीय सेना द्वारा अप्रैल 2021 में लद्दाख इग्नाइटेड माइंड्स परियोजना के लिए किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया? तो H P C L, national integrity and education law development organisation. ये अब पुराने क्वेश्चन है तो आई थिंक इनकी संभावना कम ही है। भारत पिछले दिनों मिसिंग सबमरीन के आर आई नागला 402 में शामिल हुआ था कि ये बचाव अभियान का, तो ये किसकी पनडुब्बी थी ये पूछा गया है, तो इंडोनेशिया की थी ये के आर आई नागला 402। भारतीय नौसेना ने देश में ऑक्सीजन आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु किस ऑपरेशन का संचालन मई 2021 में किया? ऑपरेशन समुद्र सेतु सेकंड। तो ऑपरेशन समुद्र सेतु सेकंड का संबंध किससे है? देश में ऑक्सीजन आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु ये चला गया था मिशन, ठीक है। भारतीय सेना ने कहाँ पर अपना पहला सौर ऊर्जा संयंत्र, ये भारतीय सेना की बात चल रही है, कहाँ पे सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया था? सिक्किम में किया था। वित्तीय वर्ष 2021-22 के वार्षिक राज्य बजट, बजट में जेंडर बजट, ये सीधा आएगा कि जेंडर बजट को शामिल करने वाला, जो राज्य का एक बजट आता है उसमें जेंडर बजट को शामिल करने वाला कौन सा देश का पहला राज्य था? तो ये आंध्र प्रदेश था, आंध्रा ने शामिल किया था। पिछले दिनों आ, मिशन सागर फोर के तहत अनाज और दवाई लेकर कौन सा भारतीय नौसेना का जहाज मेडागास्कर पहुंचा था? तो आई एन एस जलाश्व, जल से ही गया जलाश्व, जल का अश्व, जल का घोड़ा, आई एन एस जलाश्व। तो ये गया था अनाज और दवाई लेकर कहाँ? मेडागास्कर। मिशन कौन सा था? मिशन सागर फोर। तो ये मिशन सागर जो होते हैं एक्चुअली में ये होते हैं कि जो पड़ोसी देश हैं उनकी मदद करने के लिए भी और जो भारतीय हैं उनकी मदद करने के लिए भी, अगर कहीं पे कोई ऑपरेशन चलाना होता है कि वहाँ से वापस लाना है भारतीयों को, इस तरीके से। वह राज्य सरकार जिसने पत्रकारों के लिए गोप बंधु संपत्तिका संपत्तिका स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू करने की घोषणा की है, तो वो ओडिशा है। तो पत्रकारों के लिए एक योजना गोप बंधु संपत्तिका स्वास्थ्य बीमा योजना ओडिशा ने शुरू की। दे प्रथम सप्ताह में देश के पहले drive in vaccination vaccination centre का अनावरण कहाँ पर किया गया? तो मई 2021 के प्रथम सप्ताह में देश के पहले ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर का अनावरण मुंबई में किया गया था।
वह राज्य जिसने जल संसाधनों के कायाकल्प के लिए हाल ही में पर्वत धारा पर्वत धारा योजना की शुरुआत की थी, तो हिमाचल कि यहाँ पे जो पानी है वो उन जो जल संसाधन है उनका कायाकल्प हो सके, तो पर्वत धारा योजना की शुरुआत हिमाचल प्रदेश से जुड़ी है। अप्रैल 2021 में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के शोधकर्ताओं ने सारोपोड डायनासोर जीवाश्म हड्डी के टुकड़े किस जिले की पहाड़ियों में खोजे थे? तो ये क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि सारापोड डायनासोर या डायनासोर के जीवाश्म जो हैं या हड्डी के टुकड़े हैं किस जिले की पहाड़ियों में खोजे गए, तो मेघालय में, यही मिलते हैं अक्सर। संयुक्त अरब अमीरात द्वारा मार्च 2021 में आयोजित वह बहुराष्ट्रीय युद्धाभ्यास जिसने जिसमें भारत ने पहली बार हिस्सा लिया, डेजर्ट फ्लैग। ये डेजर्ट फ्लैग होता था कहाँ? अमीर संयुक्त अरब अमीरात में। तो भारतीय जो भारतीय इसमें शामिल हुए तो वो फर्स्ट टाइम है। वह राज्य जिसने मार्च 2021 में निजी क्षेत्र की कंपनियों में राज्य के स्थायी निवासियों को नौकरी में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण, तो ये पॉइंट सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि निजी क्षेत्र की जो कंपनियां उसमें 75% रिजर्वेशन की जो एक प्रस्ताव लाया है, वह अधिसूचना जारी की है, वो हरियाणा सरकार है। भारत के आवास और शहरी मंत्रालय द्वारा 4 मार्च 2021 को एक इंडेक्स जारी किया गया। इंडेक्स का नाम क्या है? ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स। तो ये जारी कौन करता है? क्वेश्चन तो कभी भी ऐसा ही बन सकता है कि ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स जारी कौन करता है, तो आवास और शहरी मंत्रालय। तो ये जो 20 का ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स जारी हुआ, इसमें रहने की दृष्टि से जो भारत का शहर है सबसे अच्छा कौन सा घोषित किया गया? बेंगलुरु रह सकते हैं आप। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने पर एक कौन सा मनाया जाने वाला महोत्सव का प्रारंभ किया है? तो आज़ादी का अमृत महोत्सव हम लोगों ने चर्चा की है, 75 जो सप्ताह तक चलेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने फेनी नदी पर बने किस पुल का लोकार्पण वर्चुअल माध्यम से किया था? मैत्री सेतु। तो यही पूछ सकता है कि मैत्री सेतु जो है वो किन दो देशों के बीच संबंध रखता है? तो भारत और बांग्लादेश। और ये किस नदी पर? फेनी नदी पर। एक राज्य है जहाँ पे मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना, ये शायद क्वेश्चन आया हुआ है अभी कहीं पे, तो ये था कि मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना कहाँ पर आरंभ की गई? तो राजस्थान में की गई। SIPRI, Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI short में बोल दिया। तो सिपरी मिलिट्री एक्सपेंडिचर जो डेटाबेस है, इस शीर्षक से एक रिपोर्ट आई 2020 में। तो इसमें सैन्य खर्च के मामले में भारत का कौन सा स्थान है? कहने का मतलब ये है कि भारत सैन्य व्यय पे खर्च करने के मामले में किस स्थान पर है, तो वो उसका थर्ड नंबर है। पहला कौन होगा? अमेरिका। दूसरे पे चीन। भारत कौन से नंबर पे? थर्ड। 72.9 बिलियन डॉलर भारत खर्च करता है। फोर्थ पे रूस है, यूके। तो पहले ही हमें याद रखना है एसीबी, अमेरिका, चीन, भारत।
आगे बढ़ेंगे हम लोग। पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी और बांग्लादेश के ढाका के बीच 27 मार्च 2021 से किस यात्री रेलगाड़ी का संचालन शुरू हुआ? मिताली एक्सप्रेस। तो ऐसे ही हो सकता है कि मिताली एक्सप्रेस किन दो देशों के बीच में चलेगी, तो भारत और बांग्लादेश। और राज्य की बात आएगी तो बंगाल आ जाएगा, और उधर मतलब प्लेस की बात आएगी बांग्लादेश में तो ढाका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के किस प्रौद्योगिकी संस्थान में भारत के पहले थ्री डी प्रिंटेड भवन का उद्घाटन? तो ये सीधा आ सकता है कि भारत के पहले थ्री डी प्रिंटेड भवन का उद्घाटन कहाँ? I T Madras. Three D printed मतलब सामान डालिए और भवन प्रिंट हो गया। ये है कि किस भारतीय संस्थान ने हेलीकॉप्टर निर्माण के लिए एकल क्रिस्टल ब्लेड प्रौद्योगिकी विकसित की? डीआरडीओ ने। किस भारतीय संस्थान ने हेलीकॉप्टर निर्माण हेलीकॉप्टर निर्माण करना उसके लिए एक प्रौद्योगिकी है एकल क्रिस्टल ब्लेड प्रौद्योगिकी, और ये किसने विकसित की है? डीआरडीओ ने। बीआरओ सीमा संगठन सड़क संगठन, तो इसमें एक कमांडिंग अधिकारी के रूप में एक महिला नियुक्त हुई है, महिला अधिकारी, उनका नाम क्या है? तो महिलाओं पे क्वेश्चन इसी तरीके से अक्सर आते हैं। तो बीआरओ में जो कमांडिंग अधिकारी के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला अधिकारी हैं वो वैशाली हिवासे, वैशाली जी हैं, तो ये नियुक्त हुई हैं। नेक्स्ट आते हैं कि हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में सर्वाधिक भिखारी, सर्वाधिक भिखारियों की संख्या कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट है कि डिफेंस वेबसाइट मिलिट्री डायरेक्ट द्वारा जारी वैश्विक स्तर पर सर्वाधिक मजबूत सैन्य शक्ति सूचकांक, तो सीधा आएगा कि सैन्य शक्ति सूचकांक अल्टीमेट एक मतलब इंडेक्स है, ultimate military index, strength index, ultimate military strength index में भारत का स्थान कौन सा है? तो वो चौथा है। कुल मिला के ये जो हमारी मिलिट्री स्ट्रेंथ है उसमें भारत कौन से नंबर पे एग्जिट करता है? तो उसमें भारत है चौथा। पहले पे कौन है? चीन। सोचने वाली बात है, चीन पहले पे है। दूसरे पे कौन है? अमेरिका। और तीसरे पे कौन होगा? आप समझ ही सकते हैं, रशिया आना चाहिए। अब नेक्स्ट पे हम लोग बढ़ते हैं। भारत की पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेन किन दो शहरों के बीच में चलाई गई? तो ये दो शहर थे मुंबई और विशाखापट्टनम। वह पर्वतारोही जिन्होंने 16 अप्रैल 2021 को दुनिया की दसवीं सबसे ऊंची चोटी चोटी माउंट अन्नपूर्णा पर चढ़ाई कर ऐसा करने वाली पहली भारत भारतीय महिला बनी थी, तो प्रियंका मोहिते। अभी अप्रैल की न्यूज़ है, काफ़ी पुरानी है। तो प्रियंका मोहिते जो हैं चो, चोटी माउंटेन जो थी अन्नपूर्णा उस पर चढ़ाई की थी उन्होंने। एक इंडेक्स है यहाँ पे, समावेशी इंटरनेट सूचकांक। तो ये कौन-कौन मिलके इस साझेदारी में बनाया गया? तो the Economist Intelligence Unit EIU और Facebook की साझेदारी में आया। कौन सा समावेशी इंटरनेशनल इंटरनेट सूचकांक, समावेशी इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स, और इसमें भारत की रैंकिंग क्या है? Forty ninth.
कहाँ पर देश के पहले हीलिंग सेंटर का उद्घाटन किया गया? हीलिंग स्टेशन मतलब है कि लोग परेशान हैं, उसमें जाके अपना रिलैक्स करते हैं, आत्मसंतुष्टि के लिए जा सकते हैं। तो ये कहाँ पर मतलब किया गया? रानीखेत, उत्तराखंड। और इसमें अच्छा हेल्प मिली है जापान की। जापान में भी वन स्नान की एक तकनीक है जो प्रसिद्ध है, उसी के आधार पर इसको बनाया गया। ये देखिए नीचे दिया भी है, जापानी तकनीक पर आधारित है ये हीलिंग स्टेशन। वह राज्य सरकार जिसने जानवरों के लिए भारत का पहला सरकार द्वारा संचालित एम्बुलेंस नेटवर्क, आंध्र प्रदेश सरकार की जानवरों को कोई दिक्कत हो तो एम्बुलेंस नेटवर्क एक स्थापित किया आंध्र प्रदेश सरकार ने। नरेंद्र मोदी जी ने राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के अवसर पर कब पंचायती राज दिवस मनाया जाता है? 24 अप्रैल 2021 को किस योजना के तहत ई संपत्ति कार्ड के वितरण की योजना शुरू की है? तो एक योजना है, क्या नाम है उसका? स्वामित्व। स्वामित्व योजना के तहत राष्ट्रीय पंचायती राज्य के दिवस के अवसर पर ई संपत्ति कार्ड का वितरण किया गया। अब स्वामित्व का फुल फॉर्म भी पूछ सकता है, survey of villages and mapping with improvised technology in village areas. Bharat का पहला वन चिकित्सा केंद्र, भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र केंद्र कहाँ पर? तो ये है उत्तराखंड में। तेरह अप्रैल से सोलह अप्रैल के बीच आयोजित छठे रायसीना संवाद, तो रायसीना संवाद जो होता है अभी हर बार, तो उसका इस बार का थीम क्या था? तो था viral world outbreaks outliers and out of control. क्या थीम था इसका छठे रायसीना संवाद का? Viral world outbreaks outliers and out of control. April 2021 में इटली ने भारत में अपना पहला मेगा फूड पार्क, इटली ने बनाया mega food mega food park कहाँ? मेहसाणा के फणीदर, गुजरात में मेहसाणा के फणीदर में। Reporters without borders, reporters without borders एक इंडेक्स जारी करता है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स। इसमें भारत की रैंकिंग कौन सी है? 142। ये पूछा जा सकता है, डिबेटेबल रहता है ये। तो इसमें भारत की रैंकिंग 142 है। अप्रैल 2021 में किसे national association of software and services company NASSCOM की पहली महिला चेयरपर्सन नियुक्त किया गया? तो यहाँ पे पहली महिला चेयरपर्सन बनी है नैसकॉम की, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है रेखा मेनन। भारत के नियंत्रक जो महालेखक परीक्षक, जिन्हें अप्रैल 2021 में तीन वर्षीय कार्यकाल के लिए रासायनिक हथियारों के निषेध के लिए एक संगठन है OPCW करके, हेग आधारित है ये, राज्य पार्टियों के सम्मेलन का बाह्य लेखा परीक्षक अकाउंटेंट बनाया गया है इनको। तो ये जीसी मुर्मू है। कौन है? जीसी मुर्मू।
वर्ल्ड विश्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड इकोनॉमिक जो फोरम है, तो एक इंडेक्स जारी करता है, energy transition index. Energy transition index, इसमें भारत की रैंकिंग कौन सी रही है? एट्टी सेवन्थ। अप्रैल 2021 में किस वरिष्ठ आईएएस अधिकारी को NADA, national anti doping agency का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया था? तो ये सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम थे। तो सिद्धार्थ ही याद रखिए, सिद्धार्थ जो थे नाडा के महानिदेशक नियुक्त किए गए थे। मार्च 2021 में ओडिशा सरकार ने राज्य के दक्षिणी हिस्से में स्थित किस स्थल को बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में प्रस्तावित किया है? तो उड़ीसा का एक दक्षिणी जो हिस्सा है उसको बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया है, ये महेंद्रगिरी कहा जाता है इसको। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक रिपोर्ट है, विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2020। इसमें कहा गया है कि विश्व के सबसे प्रदूषित शहर में सूची में भारत को स्थान कौन सा मिला है? तो तीसरा है। विश्व के सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में भारत को स्थान मिला है तीसरा, विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2020। 28 फरवरी 2021 को इसरो द्वारा प्रक्षेपण वाहन P S L V C fifty one, ये क्वेश्चन घूम फिर के आ सकते हैं, कई बार रिपीट बहुत पीछे से उठाता है जब डेढ़ साल तक जाते हैं तो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं फिर। तो P S L V C fifty one, एक P S L V C fifty one द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। तो इसमें क्या था कि नरेंद्र मोदी जी की एक तस्वीर और भगवत गीता का एक सुरक्षित डिजिटल कार्ड उसमें रखा था, तो ये भेजा गया था। कहाँ से? सतीश धवन उपग्रह से, वहाँ से। ठीक है, नेक्स्ट इसी में क्या था कि एक ब्राज़ील पहली बार किस देश के उपग्रह अमेजोनिया फर्स्ट ब्राज़ील का, तो ये इसी से जुड़े जुड़ा हुआ है P S L V C fifty one में। तो इसमें अमेजोनिया भी था और मोदी जी की तस्वीर भी और वो डिजिटल कार्ड भी भगवत गीता का। 27 फरवरी 2021 को मनाया गया राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस। अब प्रोटीन दिवस जब मनाया गया तो उसकी केंद्रीय विषय था पावरिंग विद प्लांट प्रोटीन। फरवरी 2020 में भारत किस रोग के लिए कार्रवाई की आवश्यकता की पहचान करने वाला, कि मतलब कब एक्शन लेना है, तो ये था गैर अल्कोहल फैटी लीवर रोग। तो कब कार्रवाई करनी है, कब एक्शन लेना है, तो दुनिया का पहला देश बना कि पहचान कर लेता है इस रोग में, तो गैर अल्कोहल फैटी लीवर रोग। हाल ही में दुनिया के सबसे पुराने जानवर कौन से? डिरकी सोनिया के जीवाश्म ऑडिटोरियम गुफा में पाए गए हैं। वो कहाँ गुफा है? ऑडिटोरियम जो गुफा है वो भीमबेटका, मध्य प्रदेश, रायसेन जिले के पास।
तो नेक्स्ट है हमारा 16 फरवरी 2021 को जलवायु लचीलापन और कम कार्बन विकास रणनीति तैयार करने के लिए यूनेप के साथ समझौता करने वाला भारत का पहला राज्य। तो बिहार के एंगल से इम्पोर्टेंट हो गया ये कि जलवायु लचीलापन और कम कार्बन विकास रणनीति क्या रहे, तो यूनेप के साथ समझौता किसने किया है? बिहार राज्य ने। असम के किस जिले में पूर्वी भारत के पहले कौशल विद्यालय? तो पूर्वी भारत का पहला कौशल विद्यालय कहाँ पे? दर्रांग जिला, असम। और जो वैसे कौशल विद्यालय था वो कानपुर में था पहला। किन दो शहरों के बीच देश की पहली एयर टैक्सी सेवा की शुरुआत की है? पहली एयर टैक्सी, पॉड वाली बात थी तो वो यहाँ पे था ग्रेटर नोएडा में, बट एयर टैक्सी की शुरुआत तो चंडीगढ़ से हिसार, ये शहरों की बात हो रही है, चंडीगढ़ से हिसार। फरवरी 2021 में तमिलनाडु के किस जिले में एशिया का सबसे बड़ा पशुधन अनुसंधान केंद्र खोला गया? सलेम के थलाई वासल में एशिया का सबसे बड़ा पशुधन अनुसंधान केंद्र कहाँ? तमिलनाडु के सलेम, सलेम तमिलनाडु, तमिलनाडु में आता है। यहाँ पे पशुधन अनुसंधान केंद्र खोला गया सलेम के थलाई वासल में। समर्पण दिवस, तो ये क्वेश्चन भी बनने वाले हैं, ये आएंगे, आते हैं इसी तरीके से क्वेश्चन तैयार हो जाइए इनके लिए। तो कि 11 फरवरी ऐसे ही पूछ देंगे कि समर्पण दिवस कब मनाया जाता है, तो समर्पण दिवस 11 फरवरी को, और किसके पुण्यतिथि के रूप में? तो पंडित दीनदयाल। नेक्स्ट है कि गणतंत्र दिवस परेड में सर्वश्रेष्ठ मार्च करने वाली टुकड़ी, तो गणतंत्र दिवस जो परेड होती है उसमें जो टुकड़ी ने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया था, दिल्ली पुलिस जाट रेजिमेंटल थी, उसको ट्रॉफी मिली थी सर्वश्रेष्ठ मार्च करने में। फरवरी 2021 में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र द्वारा किस नाम से मैसेजिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया? संदेश। संदेश था, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने बनाया इसको, मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है कि मैसेज आप भेज सकते हैं एक दूसरे को। आ, वह कंपनी जिसने फरवरी 2021 में पहला कॉरपोरेट इंडिया रिस्क इंडेक्स की कॉरपोरेट में रिस्क कितना रहता है, तो किसने लॉन्च किया था? आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने पहला corporate India risk index launch किया। देश के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय university of digital sciences innovation and technology का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तिरुवनंतपुरम, केरल। ये चित्रा इंस्टीट्यूट I think था तिरुनल का, वहीं पे किया गया था। तो देश का पहला डिजिटल विश्वविद्यालय कहाँ बना? तो बस इतना याद रखना है, तिरुवनंतपुरम केरल में उद्घाटन हुआ था इसका।
आगे है संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ जो कहा जाता है, और आर्बर डे फाउंडेशन द्वारा शहरी वनों के विकास और रख रखाव के प्रति प्रतिबद्धता के लिए भारतीय राजधानी शहर को 2020 की ट्री सिटी ऑफ वर्ल्ड के रूप में मान्यता दी गई। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि 2020 ट्री सिटी ऑफ वर्ल्ड के रूप में किसे मान्यता दी गई? हैदराबाद, तेलंगाना। ये याद रखने वाला चीज़ है। हाल ही में भारत का पहला फायर पार्क, फायर पार्क कहाँ स्थापित किया गया? उड़ीसा में। भारत का पहला फायर पार्क कहाँ स्थापित किया गया? उड़ीसा में। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा वर्ष 2021 के लिए देशव्यापी पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत। तो पल्स पोलियो अभियान के लिए जो 2021 में शुरुआत की गई थी वो 30 जनवरी 2021 से की गई थी। आ, ये है कि राज्य सरकार जिसने अपना पहला ह्यूमन मिल्क बैंक आ, खोला है वो केरल है। तो ये बेहद ज़रूरी चीज़ है कि पहला ह्यूमन मिल्क बैंक जो खोला गया वो कहाँ पे खोला गया? केरल में। ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, तो इनको ऐसे लूज होके मत सुनिएगा, कंसंट्रेट रहिएगा। हाल ही में इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी दुनिया के 167 देशों के वैश्विक लोकतंत्र 2020 में भारत की रैंकिंग कौन सी है? तो 53 है, 53 है। वैश्विक लोकतंत्र में भारत की रैंकिंग क्या है? 53। और इसे जारी कौन करता है लोकतंत्र सूचकांक को? तो ये है economic intelligence unit EIU। Aero India 2021 के अवसर पर आयोजित हिंद महासागर क्षेत्र IOR Indian oceanic जो रीजन है कि रक्षा मंत्रियों के सम्मेलन, तो यहाँ पर रक्षा मंत्री जब मिले तो उनके सम्मेलन का मुख्य विषय क्या था? तो क्या होगा? हिंद महासागर में शांति, सुरक्षा और सहयोग, एरो इंडिया 2021 के मुख्य विषय एक प्रकार से। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा फरवरी 2021 असम के सोनितपुर जिले के ढेकियाजुली में शुरू किए गए असोम माला कार्यक्रम का संबंध है। तो असोम माला, असोम माला का संबंध बस इतना है कि राज्य सरकार के बुनियादी ढांचे का विकास हो। 18 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को गुजरात स्थित एक प्रतिष्ठित जो ट्रस्ट है उसका चेयरमैन नियुक्त किया गया था। प्रभास पाटन स्थित जो सोमनाथ मंदिर का प्रबंधन करने वाली श्री सोमनाथ ट्रस्ट एसएसटी है, श्री सोमनाथ ट्रस्ट, उसका क्या मतलब एक प्रकार से चेयरमैन नियुक्त किया गया। तो, तो ये देश के पहले प्रधानमंत्री नहीं है, इससे पहले मोरारजी देसाई थे, उनको भी इसका जो चेयरमैन है वो नियुक्त किया गया था।
भारत सरकार ने किस महान स्वतंत्रता सेनानी के जन्म दिवस, ये क्वेश्चन तो सदाबहार हो गया, पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो पराक्रम दिवस का संबंध एक तो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी से, और इसकी डेट क्या है, 23 जनवरी। तो और इन्हीं के जो, जो इन्हीं के नाम पे, नेताजी के नाम पे एक नेताजी एक्सप्रेस ट्रेन कर दिया था, एक ट्रेन का नाम बदल के। तो पहले हावड़ा कालका मेल जिसे आप कहते थे, अब उसे क्या कहा जाएगा, नेताजी एक्सप्रेस। नाम बदलने में और एक पॉइंट देख लेते हैं कि महाराष्ट्र सरकार ने नागपुर स्थित एक गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का नाम अब क्या कर दिया, बाबा साहब ठाकरे चिड़ियाघर। भारत का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय, श्रम आंदोलन संग्रहालय का है कि उससे जुड़ी हुई चीज़ें वहाँ पे मिलेंगी। तो ये स्थापित करने का निर्णय कहाँ लिया गया है, अलपुजा, अलापुजा जो है केरल में। भारतीय राज्य नागालैंड में भारत म्यांमार सीमा पर स्थित वह गाँव जिसे पहला हरित गाँव, देश का पहला हरित गाँव है, ये सदाबहार प्रश्न टाइप के हो जाते हैं कई बार। तो ये खोनोमा, खोनोम वैसे है इसका, खोनोम गांव जो है ये नागालैंड का है। कई बार खोनोम गांव पूछ दिया और मणिपुर ऑप्शन में आया तो ऐसा लगेगा कि मणिपुर है, बट यहाँ पे याद रखना है कि नागालैंड का गांव है खोनोम, जिसको देश का पहला हरित गांव बोला गया। बहुत साफ सफाई रहते हैं यहाँ पे। 26 जनवरी 2021 को मनाए गए गणतंत्र दिवस में सशस्त्र बलों की एक टुकड़ी ने हिस्सा किया था, लिया था। तो वो किस देश की टुकड़ी थी? वो बांग्लादेश की थी। बांग्लादेश ने अपनी एक टुकड़ी भेजी थी हमारे स्वतंत्रता दिवस के परेड के मौके पर। सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस वर्चुअल रूप से मनाया गया, पहली चीज़। सोलहवां था, दूसरी चीज़ इसकी थीम क्या थी? आत्मनिर्भर भारत में योगदान। उत्तराखंड वन विभाग द्वारा कहाँ पर निर्मित भारत के पहले पॉलिनेटर परागकण पार्क, कुल मिला के पहले परागकण पार्क को कहाँ पे स्थापित किया गया है, जनता को समर्पित किया गया है? हल्द्वानी, नैनीताल। हाल ही में कौन सा राज्य देश में पहला पूर्णतः डिजिटल प्राथमिक स्वास्थ्य प्रदाता, पहला पूर्णतः डिजिटल प्राथमिक स्वास्थ्य प्रदाता बन गया है? केरल। वह राज्य जिसके वन विभाग ने जनवरी फरवरी 2021 में पहली बार जल पक्षियों की गणना की, तो जल में जो पक्षी होते हैं उनकी गणना कहाँ पे की गई है? पश्चिम बंगाल में। अच्छी चीज़ है। तो ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज द्वारा किस शब्द को 2020 के लिए हिंदी भाषा का शब्द घोषित, तो 2020 में जो हिंदी भाषा में सबसे प्रसिद्ध वर्ड था वो था आत्मनिर्भरता। नेक्स्ट पॉइंट है 16 से 24 जनवरी 2021 के बीच गोवा के पणजी में आयोजित जो इक्यानवा फिफ्टी फर्स्ट भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का फोकस देश कौन सा था इस बार? तो वो था बांग्लादेश। इक्यानवे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का फोकस देश कौन सा? बांग्लादेश।
अगले पॉइंट्स की ओर बढ़ते हैं हम लोग। 20 जनवरी 2021 को नीति आयोग द्वारा जारी भारत नवाचार सूचकांक बड़े राज्यों में, छोटे राज्यों की बात नहीं हो रही, बड़े राज्यों में नवाचार के मामले में किसे शीर्ष स्थान मिला? कर्नाटक को। और किसमें? भारत नवाचार सूचकांक में कर्नाटक प्रथम। ये भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक है और इसे जारी कौन करता है? 2020 का है एक तो। तो ये जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है 2020 का, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी किया जाता है। और इसमें जो भारत की रैंकिंग है वो कौन सी है? 86। और फर्स्ट पे कौन है? डेन डेनमार्क है इसमें। और लास्ट में वन सेवेंटी नाइन्थ पे इसमें कौन होगा? सोमालिया या साउथ सूडान, दोनों एक ही उसमें वन सेवेंटी नाइन्थ पे। एक है glow, global climate risk index कि क्लाइमेट को लेकर कितना रिस्क है, तो उसमें भारत की कौन सी रैंक दी गई है? सातवीं। इसे जर्मन वॉच जो संस्था है वो जारी करती है। 25 जनवरी को मनाए गए राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2021 की थीम थी। तो ये तो अभी याद ही रखिएगा, कई बार थोड़ा पीछे हो जाएगा, मान लो चुनाव की वजह से, इलेक्शन होने की वजह से भी ऐसे क्वेश्चन आ, आ सकते हैं। तो थीम जो है 25 जनवरी की इस बार की राष्ट्रीय मतदाता दिवस की, वो है making our voters empowered, vigilant, safe, informed. Making our voters, जो making our voters voters empowered, vigilant, safe, informed, ठीक है, ये हमारी वोटर्स डे की थीम है। नेक्स्ट है कि भारत ने 2 फरवरी 2021 को कहाँ पर देश के पहले वेटलैंड संरक्षण प्रबंधन केंद्र, वेटलैंड संरक्षण प्रबंधन केंद्र को स्थापित किया है? तो ये है चेन्नई में। देश का पहला वेटलैंड संरक्षण प्रबंधन केंद्र जो है वो कहाँ पे स्थापित किया गया है? चेन्नई में।